तो हम लोगों ने जो लास्ट क्लास की थी सॉलिड स्टेट पर, उसमें हमने ब्रेवियास लैटिस के बारे में पढ़ लिया था और हमें ये पता चल गया था कि किस तरीके से, ठीक है, आप लोगों के क्रिस्टल सिस्टम्स क्या किए जाते हैं, क्लासीफाई किए जाते हैं, ठीक है, ओके। तो ऐसे केस में अभी जैसे हम लोग ऑलरेडी सॉलिड स्टेट का बहुत सारा पार्ट पढ़ चुके हैं, अब हमें सॉलिड स्टेट के अंदर घुसना है। तो जब तुम्हें सॉलिड स्टेट के अंदर घुसना है तो तुम्हें कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। क्या है वो बेसिक टर्म्स और क्या पता होना चाहिए उनके बारे में? सबसे पहला, हम लोग ऑलरेडी कल शुरुआत कर चुके हैं, हमें ये पता है सिंपल क्यूबिक Unit Cell क्या होता है, हमें ये पता है body centred cubic Unit Cell क्या होता है, हमें ये भी पता है कि फेस सेंटर्ड और end centred cubic Unit Cell क्या होते हैं। But the point is, in cubic Unit Cell में आप लोगों को जो Atoms दिखते हैं, क्या ये Atoms सही में पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट आप लोगों के उस Unit Cell में मौजूद है? यानी कि मैं कहने का कि एक चाह रही हूँ, मतलब मेरा कि अगर हम लोग बात करते हैं सिंपल क्यूबिक Unit Cell की, तो उसमें आठ कॉर्नर Atoms होते हैं। अगर मैं उसके एक Unit Cell की बात करूँ तो, अगर मैं बॉडी सेंटर्ड की बात करूँ तो देखने से हमें लगता है कि आठ कॉर्नर Atoms तो होंगे ही होंगे, प्लस एक एटम कौन सा होगा जो पूरे के पूरे क्यूब के कहाँ पे रह रहा होगा, सेंटर पे रह रहा होगा। अगर मैं एफसीसी की बात करती हूँ तो एफसीसी में क्या होगा, आपके पास आठ कॉर्नर Atoms होंगे ही होंगे, प्लस टोटल वहाँ पे कितने, छः Atoms होंगे जो कि फेस के कहाँ पे रह रहे होंगे, सेंटर पे रह रहे होंगे। समझ में आ रही बात? जो कहाँ पे रह रहे होंगे, फेस के आप लोगों के सेंटर पे रह रहे होंगे। ये चीज़ होगी तुम लोगों की। अब मुझे ये बताओ कि जिस तरीके से तुम लोग अभी ये पर्टिकुलर क्लास कर रहे हो, इस पर्टिकुलर क्लास को करते वक्त क्या जो तुम्हारा दिमाग है वो पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट इस क्लास में है क्या? नहीं, ऐसा तो नहीं होता। अगर ऐसा होता तो तुम लोग तो बाबा बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चे कहलाते, डांट थोड़ी ना पड़ती ऐसे केस में तुम लोगों को। अभी तुम लोग पचास चीज़ें सोच रहे होगे। अभी कुछ लोगों को कुछ टीवी सीरीज याद आ रही होंगी, किसी को कोई मूवी याद आ रही होगी, किसी को अपने दोस्त से झगड़ा याद हो रहा होगा। It means that तुम्हारा अभी फिलहाल हो सकता है हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन तुम लोगों का यहाँ पर नहीं हो, ठीक है, बराबर हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन तुम लोगों का यहाँ पे नहीं है, ऐसा सीन हो सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है। तो अभी हमको ऐसा लगता है कि सिंपल क्यूबिक Unit Cell में आप लोगों के पास आठ कॉर्नर Atoms होते हैं, तो बात ये है कि आज सही में आठ कॉर्नर Atoms होते हैं? क्या सही में वो आठों के आठों एटम उस एक Unit Cell के अंदर रहते हैं? तो तुम्हें, तुम बोलो कि ऑब्वियसली आपने कल ही बताया था रहते होंगे, बट the answer is नहीं। वो जो आठ Atoms आपको कॉर्नर में लगता है कि रहते हैं और सारे के सारे एक ही Unit Cell के हैं, बेसिकली वो एक Unit Cell में नहीं रहते। ठीक है, बेसिकली वो एक Unit Cell में आप लोगों के नहीं रहते, बराबर, एक Unit Cell में नहीं रहते। फिर कहाँ रहते हैं वो लोग? जैसे कि एक Unit Cell में रहने का मतलब क्या होता है, मान लो मैं तुम्हें एक क्यूब बना के दे रही हूँ, ठीक है, ये हम लोगों ने एक क्यूब बनाया, ये आप लोगों का एक क्यूब है। अच्छा, अब इस क्यूब में हमने कल क्या पढ़ा था, चाहे आप सिंपल क्यूबिक पढ़ो, चाहे आप बॉडी सेंटर्ड पढ़ो, या चाहे आप फेस सेंटर्ड पढ़ो, हर कॉर्नर में एक एटम होगा, ये पढ़े थे। तो लेट से ये आपका कॉर्नर है, ठीक है, इस पे ये एक एटम है। अब मैं कहती हूँ कि एक एटम कंप्लीटली कहाँ रहता है, एक एटम कंप्लीटली Unit Cell के अंदर रहता है। इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है कि वो जो एक एटम है, ठीक है, बराबर, उस एक एटम का आपका उस एक एटम का एक भी हिस्सा, एक भी हिस्सा उस पर्टिकुलर कमरे से बाहर नहीं जा रहा होगा, वो एटम कंप्लीटली कमरे के अंदर है, ठीक है, मतलब उसका एक भी हिस्सा बाहर की तरफ नहीं जा रहा है, ठीक है, बराबर, एक भी हिस्सा आपका कहाँ नहीं जा रहा है, ठीक है, कहाँ नहीं जा रहा है, आप लोगों का एटम का एक भी हिस्सा उस पर्टिकुलर स्पेस के बाहर नहीं जा रहा है। तब आप क्या कहोगे बताओ कि आप लोगों का वो particular atom completely Unit Cell के अंदर है। बट हमने कल जो डायग्राम बनाए थे उन डायग्राम में हमने क्या देखा था, उन डायग्राम में हमने देखा था कि जैसे अगर मैं ये कहूँ कि ये कंप्लीटली आपका एक एटम है, तो उस एटम का पूरा का पूरा पार्ट क्या वो उस क्यूब के अंदर लाई करता है क्या? नहीं, है ना, वो पूरा का पूरा पार्ट क्यूब के अंदर नहीं लाई करता है। उसमें से सिर्फ यही इतनू सा ही पार्ट है जो क्यूब के कहाँ है, इनसाइड है। अदरवाइज जिसको मैं पिंक शेड कर रही हूँ, ये वाला इतना पार्ट, ये पूरा का पूरा कहाँ है आप लोगों के क्यूब के कहाँ पर है बताओ, आउटसाइड में है। तो इससे ये समझ में आता है कि हमें लगता है, है ना, we feel that, हमें ऐसा लगता है, हमें, हम ऐसा सोचते हैं कि आप लोगों का वो जो एक एटम है वो हंड्रेड परसेंट तरीके से कहाँ होगा, इनसाइड आप लोगों के क्यूब होगा। बट ये चीज आप लोगों की ट्रू नहीं है, this is not true, ठीक है। कॉर्नर पे रहने वाला वो एटम कंप्लीटली आप लोगों का क्या नहीं है, हंड्रेड परसेंट तरीके से आप लोगों का कहाँ नहीं है, क्यूब के अंदर नहीं है। उसका कुछ पार्ट क्यूब के अंदर है और कुछ पार्ट उसका क्या है, क्यूब के बाहर है।
क्या ये बात तुम लोगों को समझ में आ रही है कि उसका कुछ पार्ट क्यूब के अंदर है और उसका कुछ पार्ट क्या है, क्यूब के बाहर है? क्या ये बात भेजे में गई? बस यही से हम लोगों को ये समझना होता है कि एक पर्टिकुलर Unit Cell में अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि उस Unit Cell के अंदर जो आपको Atoms दिख रहे हैं वो एटम सही में उस Unit Cell के अंदर हैं, उसी के हैं पूरे तरीके से एकदम कंप्लीटली, बराबर, तो ऐसे में क्या होगा बोलो? ऐसा होता है क्या रियलिटी में? ऐसा नहीं होता, बराबर। आप लोगों का वो जो क्या कहते हैं, अ, Unit Cell है, वो Unit Cell आप लोगों का उस पर्टिकुलर एटम को प्रॉपरली पूरी तरीके से कंटेन नहीं करता है, उसका कुछ पार्ट बाहर जाता है। कितना जाता है वो हम अभी सीखेंगे, बट कभी भी वो एटम कंप्लीटली अंदर नहीं रहता। यानी कि अगर तुमको ऐसा लगता है, जैसे कि इमेजिन करो घर में एक एप्पल आया, दुकान वाले ने कहा मम्मी को कि अरे अभी तो आदित्य के पापा एक एप्पल खरीद के लेके गए हैं, अच्छी बात है। तो दुकान वाले की नज़र में उसकी दुकान से कितना एप्पल गया है? एक एप्पल गया है। बट जब वो एक एप्पल घर में गया तो लेट से वहाँ पे खाने वाले चार लोग, तो उस एक एप्पल का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ और सच दैट हुआ कि हर एक बंदे को बोलो कितना मिलेगा, वन बाय फोर मिलेगा, है ना, क्योंकि एक एप्पल है और चार लोग हैं तो एक apple divided by four persons, तो हर इंसान को कितना मिलेगा, वन बाय फोर मिलेगा। तो दुकान वाला कहता है कि मेरे दुकान से एक एप्पल गया आदित्य, तूने तो एक एप्पल खाया होगा। तो आदित्य कहता है नहीं मैंने एक एप्पल नहीं खाया। वो बोलेगा मैंने कितना खाया, वो बोलेगा मैंने वन बाय फोर खाया। दुकान वाला बोलेगा इससे कैसे, मेरी दुकान से तो एक एप्पल गया था। तो आदित्य उसको समझाएगा कि देखो भैया, माना कि आपकी दुकान से एक एप्पल गया था, लेकिन जब वो मेरे घर में पहुँचा, घर मतलब Unit Cell में है ना, घर मतलब कहाँ पे, Unit Cell में, तो मेरे घर में पहुँचते पहुँचते वहाँ पे क्योंकि वो पर्टिकुलर एप्पल शेयर हो गया, वो पर्टिकुलर एप्पल बोलो क्या हो गया, शेयर हो गया, और क्योंकि वो एप्पल शेयर हो गया इसीलिए मुझको बोलो क्या मिला, ठीक है बताओ मुझे क्या मिला, आप लोगों का सिर्फ उसका वन बाय फोर्थ हिस्सा ही मिला। तब दुकान वाला, दुकान वाला कहता है ओ अच्छा ऐसा, यानी कि हमें लगता है, ठीक है, हमें ऐसा लगता है कि हमारे पास वो एक एटम कंप्लीटली है, लेकिन क्या वो एक एटम हमारे पास कंप्लीटली होता है क्या? नहीं होता। वो एटम हमारे पास कंप्लीटली नहीं होता, वो एटम शेयर्ड होता है अपने आजू-बाजू के और दूसरे Unit Cells के साथ। देखो एक्चुअली अगर आप किसी भी क्रिस्टल को व्यू करोगे तो किसी भी क्रिस्टल में सिर्फ एक Unit Cell तो होता नहीं है, है ना।
किसी भी क्रिस्टल में एक Unit Cell होता नहीं है, ऐसे आजू बाजू बहुत सारे Unit सेल्स होते हैं, ऐसे आजू बाजू बहुत सारे Unit सेल्स होते हैं। तो हम लोग स्टडी किसकी करते हैं? हम स्टडी करते हैं एक Unit Cell की, बट रियलिटी में उस एक Unit Cell के आजू बाजू, ठीक है, रियलिटी में उस Unit Cell के आजू बाजू और भी बहुत सारे क्या होते हैं, Unit सेल्स होते हैं, बराबर। उसके आजू बाजू क्या होते हैं, और भी बहुत सारे Unit सेल्स होते हैं। और वो जो एटम होता है, आपको ऐसा लगता है कि वो एटम जो कॉर्नर पे रखा वाला एटम है वो एक Unit Cell का है, बट नहीं, वो एक एटम अपने आजू बाजू वाले और Unit सेल्स के साथ भी क्या हो रहा होता है, शेयर हो रहा होता है। लाइक this, मान लेते हैं मैंने क्या किया, इस तरीके से ये चार रूम बनाए, ठीक है, अच्छा, और मैंने बीच में क्या किया, ये एक एटम रख दिया। तो क्या ये कहानी तुम्हें एप्पल की कहानी के जैसी नहीं लगती कि पापा बाजार से एक एप्पल लाए और वो एक एप्पल चारों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया? कैसे देखो, ये इतना पार्ट इस वाले के पास आया है, इतना हिस्सा ये सेकेंड रूम वाले के पास गया है, इतना हिस्सा थर्ड रूम वाले के पास गया है, और इतना हिस्सा आप लोगों के कौन से वाले, फोर्थ रूम वाले के पास आया है। तो सिमिलरली जो एटम आप लोगों के कॉर्नर में रहता है, वो कॉर्नर में रहने वाला एटम क्या होता है, कभी भी खुद के, मतलब खुद का नहीं रहता, कंप्लीटली Unit Cell का नहीं होता, hundred percent completely Unit Cell का नहीं होता। वो एटम किसका होता है बोलो? वो एटम आजू बाजू और लोगों से शेयर होता है। अब कितने लोगों से शेयर होता है अभी मैं इस बारे में बात नहीं कर रही हूँ, बट ये और लोगों से शेयर होता है। क्या होता है, आप लोगों के और लोगों से भी ये क्या होता है, शेयर होता है। शेयरिंग होती है एटम की, ठीक है, एटम की क्या होती है, शेयरिंग होती है, समझ रहे हो? एटम की क्या होती है, शेयरिंग होती है। कभी भी कॉर्नर में रहने वाला एटम, याद रखना, कॉर्नर में रहने वाला एटम, कॉर्नर में रहने वाला एटम, रहने वाला एटम, ठीक है, Unit Cell का हंड्रेड परसेंट नहीं होता, Unit Cell का हंड्रेड परसेंट नहीं होता, ठीक है। वो आजू बाजू के और भी Unit सेल्स के साथ क्या हो रहा होता है, शेयर हो रहा होता है। अब एक घर में अगर चार लोग हैं तो एक एप्पल के चार हिस्से होंगे, एक घर में अगर दो लोग हैं तो एक एप्पल के दो हिस्से होंगे। डिपेंड कि घर में कितने लोग रहते हैं, है ना, डिपेंड्स कि घर में कितने लोग रहते हैं। तो जैसे मैं अभी ये कह रही हूँ कि कॉर्नर में रहने वाला एटम, राइट, आप लोगों का क्या नहीं होता है, कंप्लीटली क्या नहीं होता है, उस Unit Cell का नहीं होता। तो कितने लोगों में डिवाइड हो रहा है वो, सबसे पहले दिमाग में यही डाउट आता है कि फिर वो कितने लोगों में डिवाइड हो रहा है। तो अभी उस चीज को हम आगे सीखेंगे कि कॉर्नर में रहने वाला जो एटम है वो कितने लोगों में डिवाइड हो रहा है। बट अभी फिलहाल के लिए तुम इतना बस जानो कि वो कॉर्नर में रहने वाला Unit Cell उसका खुद का नहीं होता, वो आजू बाजू के और Unit सेल्स के साथ क्या हो रहा होता है, शेयर हो रहा होता है।
जैसे अपनी लोकेलिटीज में जो घर होते हैं, एक घर बाजू वाले घर के साथ बना हुआ रहता है। लेट से तुमने अपने घर की बाउंड्री वॉल खड़ी कर ली, तो तुम्हारे घर से जो राइट साइड में नया घर बनेगा उसको कॉमन बाउंड्री मिलेगी, उसको वो बाउंड्री क्रिएट करने की जरूरत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि तुम ऑलरेडी क्रिएट करके रखे हुए हो, है ना। बस इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का, वो लोग क्या कहते हैं इसको, पर्टिकुलर चीज को हम लोग आप लोगों का, आप लोगों का शेयरिंग कहते हैं। और ऐसी ही शेयरिंग Unit Cells के अंदर रहने वाले कॉर्नर Atoms भी करते हैं। ऐसी ही शेयरिंग Unit Cell के अंदर रहने वाले आप लोगों के कॉर्नर Atoms भी करते हैं, बराबर, आप लोगों के कॉर्नर Atoms भी करते हैं, बराबर। अच्छा, तो अब ऐसे केस में अब हम लोगों को जानना है कि कितने लोगों के बारे में बीच में शेयरिंग हो रही है। ठीक है, समझते हैं कितने लोगों के बीच में शेयरिंग हो रही है आगे, बट पहले हमको ये समझ में आ गया कि कॉर्नर वालों के साथ क्या होता है। सिमिलरली हमने कल एक और टाइप का Unit Cell पढ़ा था, body centred Unit Cell। Body centred में कॉर्नर वाले तो देखो होते ही होते हैं, कॉर्नर वालों के अलावा एक एटम होता है कहाँ पे, सेंटर में, क्यूब के सेंटर में। इमेजिन करो, अपना दिमाग थोड़ा सा लगाओ, आप अभी जिस कमरे में बैठे हो, हवा में, उस कमरे में जो हवा है, मतलब जो कमरे का वॉल्यूम है, उस कमरे के बीचों बीच एक बॉल लटक रही है, ऐसी बिना रॉड, बिना किसी धागे वागे के, एकदम जादू, हैरी पॉटर वाला जादू के थ्रू वो कमरे में लटक रही है, ठीक है, बीच में ऐसी वो कमरे में पड़ी हुई है वो बॉल, समझ, वो बॉल बस पड़ी हुई है एकदम कमरे के बीचों बीच। क्या वो बॉल किसी आजू बाजू के किसी दूसरे Unit Cell के साथ शेयर हुई क्या? नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि वो बॉल उस Unit Cell के अंदर है कंप्लीटली। तो बेसिकली जो आप लोगों के बॉडी सेंटर्ड, जो आप लोगों के एटम सेंटर में रहते हैं, कौन से वाले सेंटर पे, बॉडी सेंटर में रहते हैं, वो किसी के साथ शेयर नहीं होते, ठीक है, वो किसी के साथ भी शेयर नहीं होते, वो किसी के साथ शेयर नहीं होते, ठीक है, वो किसी के साथ शेयर नहीं होते। वो हंड्रेड परसेंट क्या होते हैं बताओ, उस कंप्लीटली उस Unit Cell के होते हैं। हंड्रेड परसेंट वो क्या होते हैं, उस कंप्लीट Unit Cell के होते हैं। वो कभी किसी के साथ शेयर नहीं होता। तुम्हारे घर के अंदर, तुम्हारे कमरे में अगर कोई एक बॉल लटक रही है या एक बॉल रखी है बीचों बीच, तो क्या वो किसी दूसरे आप लोगों के, अम, अ, क्या कहते हैं, दूसरे कमरे वाले किसी के साथ शेयर हो रही है क्या? नहीं, वो आपके कमरे में बस पड़ी हुई है, ठीक है, बताओ वो बस क्या पड़ी हुई है, आप लोगों के उस कमरे में पड़ी हुई है, ठीक है, बस वो क्या हुई है, वहाँ पड़ी हुई, क्या वो किसी के साथ शेयर हो रही है? नहीं हो रही है। तो ऐसे में आप लोगों का क्या होता है बताओ, क्या होता है, वो हंड्रेड परसेंट जिस रूम की है उसी रूम की रहती है, वो कभी किसी दूसरे के साथ शेयर नहीं होती। तो कॉर्नर वालों में क्या हुआ मैंने ये बता दिया, बॉडी सेंटर में क्या हुआ मैंने ये बता दिया।
अब हम लोगों को फेस सेंटर वाले Atoms के बारे में भी पढ़ना है, बट फेस सेंटर वाले Atoms के बारे में बाद में पढ़ते हैं, पहले इतना समझ लेते हैं। तो पहले तो आपको अभी तक ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि Unit Cell में रहने वाले कॉर्नर Atoms, ठीक है, आप लोगों के क्या होते हैं, कभी भी किसी भी प्रकार से उस एटम के हंड्रेड परसेंट नहीं होते, है ना, बराबर। अच्छा, वो उसके क्या नहीं होते, कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होते। अच्छा, लेकिन जो बॉडी के सेंटर में रहता है वो उस Unit Cell का हंड्रेड परसेंट होता है। अब देखो, बात ऐसी होती है कि आप लोगों के पास में जो सॉलिड स्टेट केमिस्ट्री है उसमें जो ये पार्ट है कि अगर मान लेते हैं हमें ऐसा लगता है कि सिंपल क्यूबिक Unit Cell में आठ कॉर्नर में आठ एटम होते हैं, तो बेसिकली आठ एटम है नहीं, आठ से कुछ कम होंगे। मतलब एक कॉर्नर में अगर आपको ऐसा लगता है कि एक कॉर्नर में एक एटम है, तो रियलिटी में एक कॉर्नर में एक एटम नहीं है, तो कितना एटम है, है ना, तो कितना एटम है बताइए, कितना एटम है? हमें लग रहा है कि सिंपल क्यूबिक में आठ Atoms होते हैं टोटल, क्योंकि आठ कॉर्नर मतलब आठ Atoms, तो ऐसा नहीं होता, आठ कॉर्नर Atoms होते हैं, मैं ये मानती हूँ, ठीक है। जैसे हम क्या बोल रहे हैं, हम मान रहे हैं, हम एग्री कर रहे हैं कि तुम्हारे फादर ने उस फ्रूट वाले के पास से एक एप्पल खरीदा था, मैं मान रही हूँ, लेकिन क्या वो एक एप्पल तुमको मिला? नहीं, वो एक एप्पल तुमको नहीं मिला। तो मैं हम मान रहे हैं कि हर पर्टिकुलर कॉर्नर में क्या होता है, बोलो, हर पर्टिकुलर कॉर्नर में क्या होता है, एक एटम, तो टोटल आठ कॉर्नर तो आठ एटम। बट क्या रियलिटी में आठ Atoms हैं? नहीं, रियलिटी में आठ एटम नहीं है, आठ से कुछ अलग होंगे। क्यों? क्योंकि वो Atoms क्या हो रहे हैं, शेयर हो रहे हैं, क्योंकि वो Atoms क्या हो रहे हैं, आप लोगों के शेयर हो रहे हैं। तो अब हम लोगों को ये देखना है कि वो जो शेयर वाले आप लोगों के Atoms होते हैं वो कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं। पहले तो ये समझना ध्यान से कि आप लोगों के पास टोटल क्या है, बोलो, आठ कॉर्नर्स। तो मैं इस बात से मना नहीं कर रही कि आठ कॉर्नर्स पे आठ एटम नहीं होंगे, आठ कॉर्नर्स पे आठ एटम होंगे, लेकिन क्या वो आठों एटम कंप्लीटली उस Unit Cell के अंदर होंगे क्या? नहीं, उसका उन आठों एटम का थोड़ा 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 सा पार्ट आप लोगों के एटम के अंदर होगा। इसको इस तरीके से समझिए, एक मिठाई का डब्बा आप लोगों को मिला, उसमें टोटल आठ टाइप की मिठाई थी, समझ रहे हो, आठ टाइप की डिफरेंट डिफरेंट मिठाई। आपने क्या पूरी मिठाइयाँ खा ली क्या? नहीं। तुमसे सामने वाला पूछेगा क्यों नहीं खाया भाई पूरी मिठाई, तो बोलेगा मैंने हर मिठाई का क्या किया, थोड़ा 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 खा लिया।
तो ऐसे में क्या तुमने टोटल आठ मिठाई खाई? नहीं, आठ से कम खाई। क्यों कम खाई? क्योंकि आप हर मिठाई का थोड़ा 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 पार्ट ही खा रहे हो। ठीक है, बराबर। अच्छा, यानी कि आठ Atoms कॉर्नर पे होते हैं सिंपल क्यूबिक Unit Cell में। क्या ये गलत स्टेटमेंट है क्या? नहीं, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। लेकिन क्या वो आठों Atoms, क्या वो आठों Atoms हंड्रेड परसेंट तरीके से उस Unit Cell के रहते हैं क्या? नहीं रहते हैं, वो कभी भी नहीं रहते हैं, कभी भी नहीं रहते हैं वो उस Unit Cell के, ठीक है, कभी नहीं रहते वो उस Unit Cell के, कभी भी, ठीक है, कभी भी नहीं रहते, वो उससे कम रहते। अब हमको बेसिकली पता लगाना है कि कहाँ पर है, कितने हैं, ठीक है, आठ से तो कम है ये हम जानते हैं, लेकिन कितने हैं अब हमको ये पता लगाना है। तो उसको अब हम कैसे पता लगाएँगे? तो ये गेम होता है देखो पूरे इमेजिनेशन का। Solid state chemistry is a game of imagination. आप कितना अच्छा इमेजिन कर पा रहे हो। अब दे भाई, इसको इमेजिन करने की हर किसी की एक क्षमता होती है, एक लिमिट होती है, वो उस लिमिट के बियॉन्ड इमेजिन नहीं कर पाता, चाहे तुम हो या चाहे मैं हूँ। तो उसके लिए हम लोग कुछ इमेजेस का सहारा लेंगे, उन इमेजेस और छोटे-छोटे एनिमेटेड वीडियोस के वाया हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हम लोगों का सिंपल क्यूबिक Unit Cell क्या होता है। हम सभी को पता है कि एक सिंपल क्यूबिक Unit Cell आप लोगों का कुछ इस तरीके का दिखता है। अगर मैं कहूँ कि ये आप लोगों का एक क्यूब है, तो बेसिकली हर क्यूब के कॉर्नर में ऐसे क्या होते हैं, आप लोगों के Atoms लगे हुए होते हैं, बराबर। अच्छा, जब हम उसको इस तरीके से क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं, तो हम एक एटम और दूसरे एटम के बीच में आपको ऐसा लगता है कि एक डिस्टेंस है, ठीक है। हम इस डिस्टेंस वाले टॉपिक पे भी बात करेंगे, बट कल परसों करेंगे, अभी नहीं। लेकिन ये Atoms रियलिटी में एक दूसरे से इतने इतने डिस्टेंस पर अलग नहीं होते, ठीक है। रियलिटी में ये Atoms एक दूसरे से इतने इतने डिस्टेंस पर अलग नहीं होते, ये लोग आपस में टच होते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए आप, ये लोग आपस में क्या है, टच है, दिख रहा है, ये देखो टच है, ये वाला इससे टच है, ये वाला इससे टच है, ये देखो इस तरीके से दिख रहा है। तो ये मैंने सिर्फ और सिर्फ कौन सा व्यू बनाया है, उसका फ्रंट व्यू बनाया है। कौन सा व्यू बनाया है मैंने, उसका फ्रंट व्यू। देखो इसके पीछे भी एटम, जैसे ये पहला एटम मान लो, ये दूसरा एटम मान लो, ये तीसरा एटम मान लो, ये चौथा एटम, तो देखो पांचवा ये है, छठवां ये है, सातवां ये है और आठवां ये है। ये टोटल आठ Atoms कैसे होते हैं, इस तरीके से अरेंज होते हैं, ठीक है, ओके। अब आगे क्या कहानी है, अब बात करते हैं इनमें से आप एक एटम को पिक कर लो, इनमें से पिक एनी वन एटम, ठीक है। आप इसमें से क्या कर लो, किसी भी एक एटम को आप पिक कर लो। अब जो एक एटम होता है वो लेट से मैंने उठा के पिक कर लिया, मैंने इस तरीके से उस एक एटम को पिक कर लिया, ये मेरा एक एटम है।
अब मैंने तुमको वीडियो की स्टार्टिंग में ही, क्लास की स्टार्टिंग में ही कह दिया कि रियलिटी में आप लोगों का क्या होता है, Unit Cell अकेला नहीं होता, उसके आजू बाजू और भी बहुत सारे Unit सेल्स होते हैं। तो एक एटम जो आपको ऐसा लगता है कि वो पूरी तरीके से एक एटम के अंदर, एक क्यूब के अंदर होना चाहिए, Unit Cell के अंदर होना चाहिए, तो वो कंप्लीटली Unit Cell के अंदर नहीं होता। वो क्या होता है, शेयर्ड होता है। वो क्या होता है, शेयर्ड होता है। आजू बाजू वाले और जो Unit सेल्स हैं उनके साथ वो क्या होता है, शेयर्ड होता है। तो एक्चुअल में अगर हम अपने सिंपल क्यूबिक Unit Cell में से किसी एक Unit Cell को मैं पिक कर लेती हूँ तो बेसिकली उस Unit Cell को टोटल तीन प्लेन्स, थ्री प्लेन्स, ठीक है, थ्री प्लेन्स क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। देखो थ्री प्लेन्स उसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं इक्वली। ये मैं नहीं कह रही हूँ, रियलिटी में ऐसा होता है। थ्री प्लेन्स डिवाइड करते हैं उस एक एटम को, उस कॉर्नर वाले Atoms को, ठीक है। एक उसका खुद का प्लेन, एक बाजू वाले का प्लेन, एक और बाजू वाले का प्लेन, ऐसे टोटल तीन प्लेन्स उस Unit Cell को डिवाइड करते हैं। तुम्हें दिख भी रहा होगा, एक हल्की हल्की सी इमेज देखो, एक ये प्लेन दिख रहा है, ये देखो ये एक प्लेन दिख रहा है, ये एक तरीके से ये एक प्लेन, इस एक प्लेन ने उस एटम के दो टुकड़े किए। जैसे तुम्हारे पास एप्पल है, लेट से ये एप्पल है, चाकू से तुमने उसके दो टुकड़े कर दिए, समझ रहे हो, तुमने चाकू से क्या कर दिए, उसके दो टुकड़े कर दिए। तो इसको हम लोग कहते हैं डिवाइड करना, इसको हम लोग क्या कहते हैं, डिवाइड करना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, डिवाइड करना, ठीक है। तो जब उस एटम को एक प्लेन डिवाइड करता है, जब उस एटम को एक प्लेन डिवाइड करता है, यानी कि ये एटम है, इसको इस एक प्लेन ने डिवाइड किया तो बोलो कितने टुकड़े हो गए, दो इक्वल टुकड़े हो गए, है ना। इसको बोलो हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे वन बाई टू, इसको कहेंगे वन बाई टू। जब आपका पहला प्लेन डिवाइड करता है तब की बात कर रही हूं मैं। फिर अब क्या होता है बोलो, आपके पास अब वो जो एक टुकड़ा क्रिएट हुआ, लेट से ये वाला टुकड़ा, इस वाले टुकड़े को फिर से एक और सेकंड प्लेन डिवाइड करता है, यानी कि आपने क्या किया, एक रोटी के दो टुकड़े किए और जो एक टुकड़ा क्रिएट हुआ उसके और दो टुकड़े क्रिएट किए, समझ रहे हो। यानी कि ये जो चीज आप लोगों को ऐसी दिख रही है, ये जो चीज आपको ऐसी दिख रही है जिसका ऑलरेडी हाफ टुकड़ा हो चुका है, जिसका ऑलरेडी हाफ टुकड़ा हो चुका है, ये और हाफ में तोड़ी जाती है, ये और उसका आधा टुकड़ा किया जाता है। सो सोचो, जब वन था, वन का आधा किया तो वो क्या हुआ, one by two. One by two का और आधा करोगे तो बोलो क्या क्रिएट होगा, पहले तो बात ये क्रिएट होगा, ऐसा कुछ क्रिएट होगा, ये ऐसा दिखेगा और ये एक ऐसा दिखेगा, राइट। ये कितना होगा, ये वन बाय फोर होगा, ये वन बाय फोर होगा, है ना। ये क्या होगा, वन बाय फोर होगा, ये वन बाय फोर होगा। अब इसमें से जो ये एक टुकड़ा है, इस एक टुकड़े को फिर से आपका कौन सा थर्ड प्लेन डिवाइड करता है।
इसको फिर से थर्ड प्लेन डिवाइड करता है। यानी कि अगर मैं इसको अपना एक टुकड़ा ले लूँ, अगर मैं इसको मेरा एक टुकड़ा ले लूँ, तो आप लोगों का जो ये एक टुकड़ा है, इस एक टुकड़े के फिर से दो टुकड़े किए जाते हैं, एक इतनू सा, एक आपका इतनू सा। और बोलो ये कितना होगा? ये वन बाय एट होगा। यानी कि जब आप एक एटम को तीन प्लेन्स के द्वारा तुड़वा देते हो तो तीन प्लेन्स के तोड़ने के बाद जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट क्रिएट होता है वो कितने का क्रिएट होता है? वन बाय एट का क्रिएट होता है। टोटल कितने का क्रिएट होता है? वन बाय एट का क्रिएट होता है। टोटल कितने का क्रिएट होता है? वन बाय एट का। यानी कि मैं ये कह सकती हूँ कि आप लोगों ने एक एटम को, उस एक एटम को वो जो आपके पास तीन तीन प्लेन्स थे, उन तीन प्लेन्स ने एट इक्वल पार्ट में काट दिया। क्या कर दिया? एट इक्वल पार्ट में काट दिया। ठीक है, यानी कि घर में जो एक एप्पल आया, उस एक एप्पल के कितने पार्ट्स कर दिए गए? आठ टुकड़े कर दिए गए इक्वल। ठीक है, घर में खाने वाले कितने लोग? आठ, और एप्पल कितना? एक। तो उस एक एप्पल को एट पीसेस में काटा गया और आठ लोगों में क्या किया गया? उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया। ठीक है, अगर मान लेते हैं घर में दो लोग होते तो दोनों को कितना कितना मिलता? One by two, one by two. अगर घर में तीन लोग होते तो कितना मिलता सबको? One by three, one by three, one by three. चार लोग होते तो चारों को कितना मिलता? One by four, one by four, one by four. तो सिमिलरली अभी आप लोगों के पास एक एटम है, उसके एट इक्वल पार्ट्स किए गए। तो एट इक्वल पार्ट्स मान लेते हैं ऐसा दिखते हैं, ये लो मान लेते हैं आपके एट इक्वल पार्ट्स शेप के दिखते हैं, ऐसे दिख रहे हैं वो एट इक्वल पार्ट्स। अब हर पार्ट कितने का होगा? हर पार्ट कितने का होगा? One by eight, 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 one by eight. यानी कि मैं ये कह सकती हूँ कि कॉर्नर में रहने वाला जो बेचारा आप लोगों का क्या था, एक एटम था, वो कितने पार्ट में टूट गया? ठीक है, आप लोगों के कितने पार्ट में टूट गया? आप लोगों के टोटल तीन पार्ट में टूट गया। ठीक है, अच्छा टोटल कितने पार्ट में टूट गया? सही, कितने लोगों ने तोड़ दिया? तीन प्लेन्स में तोड़ दिया। और कितने पार्ट्स में टूट गया? ठीक है, आप लोगों के बताओ कितने पार्ट्स में टूट गया? आठ पार्ट में। और हर पार्ट कितने का है? ठीक है, हर पार्ट कितने का है? वो आप लोगों का वन बाई एट का है। क्लियर है? ओके, अब आगे बढ़ते हैं। वैसे इसी चीज को मैं आगे भी बताने वाली थी। देखो तो वो जो वन बाई एट वाला पार्ट आपका दिखता है वो कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है, है ना। मैंने कहा ना आठ टुकड़े हो गए।
ये आठ टुकड़े हो गए, उनमें से आपका एक टुकड़ा एक टुकड़ा ऐसा दिखता है। और इस एक टुकड़े की वैल्यू बोलो कितनी होती है? वन बाय एट होती है, ठीक है? अच्छा अब ये जो आपका एक टुकड़ा है, बराबर ये जो आप लोगों का एक टुकड़ा है, यही एक टुकड़ा बेसिकली कॉर्नर में होता है। बाकी का जो सेवन पार्ट्स हैं, वो एटम के अंदर होते ही नहीं है। मतलब हमें देखने में लगता है कि आप लोगों के पास क्या है, सिंपल क्यूबिक Unit Cell में ये एक एटम है कॉर्नर पर, बट रियलिटी में उस एक एटम का सिर्फ और सिर्फ वन बाय एट पार्ट ही अंदर होता है, बाकी के सेवन पार्ट्स पता नहीं कहीं और स्पेस में घूम रहे होते हैं, ठीक है, बाकी रहते ही नहीं है उस पर्टिकुलर Unit Cell के अंदर। इससे हमें ये शिक्षा मिलती है, बराबर आप लोगों का क्या, हम लोगों को क्या शिक्षा मिलती है, हम लोगों को ये शिक्षा मिलती है कि कॉर्नर में रहने वाला, ठीक है, हमें ये शिक्षा मिलती है कि कॉर्नर में रहने वाला एटम बेसिकली क्या हो जाता है, आप लोगों के Unit Cell के अंदर क्या कंप्लीटली रहता है? नहीं, उसका कितना पार्ट अंदर रहता है, सिर्फ वन बाय एट पार्ट अंदर रहता है। बाकी के पार्ट कहाँ गए? बाकी के पार्ट आजू बाजू पता नहीं कहीं शेयर हो गए होंगे, लेकिन एक Unit Cell के अंदर कॉर्नर वाला सिर्फ और सिर्फ कितना रहता है, वन बाय एट रहता है। तो वन बाय एट रहता है तो देखो कैसा दिखता है हम लोगों का Unit Cell, हम लोगों का Unit Cell कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है, ये इस तरीके का देखो, ये ऐसा, ये ऐसा, ठीक है, ये ऐसा, मतलब सिर्फ और सिर्फ कितने Atoms रह रहे हैं वहां पे, हर कॉर्नर में से सिर्फ one by eight, one by eight. मतलब तुम ये कहोगे, ये देखो ये दिख रहा है, ये ऐसा दिख रहा है डायग्राम, ये एक, ये दो, ये तीसरा एटम, ये चौथा एटम, ये पांचवा एटम, ये सामने से छठवां एटम, ये पीछे से एक सातवां एटम, बराबर, और एक और होगा जो मैं ये, ये वाला दिखा नहीं पा रही हूँ, ये आठवां एटम। मतलब आपको ऐसा लगता है कि एक कॉर्नर पे एक एटम है, बट रियलिटी में एक कॉर्नर पे एक एटम नहीं है, रियलिटी में एक कॉर्नर पे सिर्फ और सिर्फ वन बाय एट एटम है, समझ रहे हो? यानी कि रियलिटी में एक कॉर्नर पे सिर्फ और सिर्फ क्या है, वन बाय एट Atoms हैं, सिर्फ और सिर्फ क्या है बोलो, वन बाय एट Atoms हैं, सिर्फ और सिर्फ क्या है, वन बाय एट Atoms हैं, ठीक है, वन बाय एट Atoms है सिर्फ और सिर्फ। हमने कल तक क्या सीखा था, हर कॉर्नर एटम पे एक होता है, हर कॉर्नर पे एक एटम होता है, हाँ होता है, बट उसमें रियलिटी में क्या वो कंप्लीटली उस एटम के अंदर होता है क्या? नहीं, उसका सिर्फ वन बाय एट पार्ट ही अंदर होता है, उसका सिर्फ a one by eight part ही अंदर होता है। यानी कि ईच कॉर्नर एटम, ठीक है, ऐसा मैं लिख सकती हूं कि ईच कॉर्नर एटम ऑक्यूपाइज, ऑक्यूपाइज क्या occupies, one by eight of part of unit cell. Unit cell का वो सिर्फ और सिर्फ कितना पार्ट ऑक्यूपाई करते हैं, एक।
जो आपके पास सेकेंड कॉर्नर एटम होगा वो आपको ऐसा लगता है कि वो भी क्या होगा, एक एटम होगा कंप्लीटली, बट रियलिटी में वो भी कितना रहता है, वन बाई एट रहता है। थर्ड वाला वो आपको ऐसा लगता है कि वो भी एक एटम होता है, बट रियलिटी में वो भी कितना होता है, वन बाई एट होता है। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा कि भैया एक बात बता कि नेट कितने Atoms हैं आप लोगों के उस सिंपल क्यूबिक Unit Cell के अंदर, तो तुम बोलोगे आठ कॉर्नर्स। ये आठ किस चीज को इंडिकेट करता है, कॉर्नर्स को इंडिकेट करता है। मल्टीप्लाई हर कॉर्नर की वैल्यू बोलो कितनी, वन बाई एट। तो बेसिकली आपके एक Unit Cell के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या रहता है, एक ही एटम रहता है। बेसिकली आपके उस एक Unit Cell के अंदर क्या रहता है, सिर्फ एक ही एटम रहता है। कैसे? क्योंकि हर कॉर्नर से के पास से कितना मिल रहा है, one by eight, one by eight. पहला वाला कॉर्नर भी वन बाई एट दे रहा है, सेकंड कॉर्नर भी वन बाई एट दे रहा है, फोर्थ कॉर्नर भी वन बाई एट दे रहा है। तो अगर मैं पूछूँगी कि सारे कॉर्नर्स के पास से, ठीक है, सारे कॉर्नर्स के पास से आप लोगों को कितना कितना मिला, तो आप बोलोगे सारे वाले कॉर्नर्स के पास से हम लोगों को one by eight, one by eight, one by eight, one by eight, one by eight मिला, ठीक है। और जिसको हम लोग क्या कहेंगे, आप लोगों का वो लोग क्या कहेंगे, एट बाई एट, यानी कि कितना, वन। तो आपको ऐसा लगता है कि आपके उस एक सिंपल क्यूबिक Unit Cell के पास टोटल कितने Atoms होने चाहिए थे, आठ आठ होने चाहिए थे, क्योंकि कॉर्नर्स आठ हैं और हर कॉर्नर पे एक एटम, बट रियलिटी में सिर्फ और सिर्फ कितने Atoms होते हैं, एक होते हैं। रियलिटी में कितने होते हैं, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के एक होते हैं। एक कैसे होता है, क्योंकि हर कॉर्नर वाला पूरी तरीके से कंप्लीटली कंट्रीब्यूशन ना देता है। हर कॉर्नर वाला आप लोगों का सिर्फ क्या करता है, वन बाई एट ही क्या कर पाता है, बोलो, कंट्रीब्यूट कर पाता है। सिर्फ और सिर्फ कितना कंट्रीब्यूट कर पाता है, वन बाई एट। तो यही सेम चीज, यही सेम चीज तुम लोगों की टेक्स्ट बुक में भी लिखी है सिंपल क्यूबिक Unit Cell को लेकर, कि आप लोगों के एक एटम के अंदर, एक एटम के अंदर नेट हमें लगता है कि रियलिटी में कितने Atoms हैं, वो पूछ रहा है वो कि रिजल्ट क्या है। तो यहाँ पे क्या लिखी क्या Atoms. अच्छा तुम्हें लगा अभी मैंने जो डायग्राम दिखाया वो ऐसी दिखा है, देखो ये एक टुकड़ा, ये पांचवा टुकड़ा, हाँ देखो इस बुक में ये प्रॉपर दिख रहा है, ये देखो ये एक पार्ट, ये दूसरा पार्ट, ये तीसरा पार्ट, ये चौथा पार्ट, ये पांचवा पार्ट, ये छठवां पार्ट, सातवां और एक और होगा आठवां पीछे की तरफ, है ना। तो बेसिकली आप लोगों के आठ Atoms होते हैं, लेकिन कंट्रीब्यूशन से कितना रहता है, वन बाई एट, बराबर। देखो तो इसमें अभी काम की बात हमारी क्या है, काम की बात यह है कि कॉर्नर में रहने वाला पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ कितना कंट्रीब्यूट करता है Unit Cell को, वन बाई एट। मतलब वो Unit Cell का सिर्फ और सिर्फ कितना पार्ट ऑक्यूपाई करता है, one by eight units, one by eight part occupy करता है। तो ऐसे में कोई तुमसे पूछेगा कि Unit Cell के अंदर टोटल कितने पार्टिकल्स हैं? टोटल कितने पार्टिकल्स हैं? आठ तो हो नहीं सकते। आठ तो तब होते जब हंड्रेड परसेंट कंट्रीब्यूशन होता, बट यहाँ तो कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट है नहीं, है ना? यहाँ तो कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट है नहीं। तो अब कितने पार्टिकल्स हैं? तो अब आपके सिंपल क्यूबिक Unit Cell के पास कितने पार्टिकल्स होते हैं? आपके पास one by eight multiply by eight, यानी कि वन पार्टिकल। बस इतनी ही लाइन इंपॉर्टेंट है, ऊपर की लाइन बकवास है, उसको इग्नोर करो। तो ये कहानी थी आप लोगों के किसके? सिंपल क्यूबिक Unit Cell की, ठीक है? किसके? सिंपल क्यूबिक Unit Cell की ये तुम लोगों की कहानी थी। ये इस तरीके से काम होता है आपके सिंपल क्यूबिक Unit Cell में। क्या हम लोगों के सिलेबस में सिर्फ सिंपल क्यूबिक Unit Cell ही है क्या? ऑब्वियसली नहीं, हमारे सिलेबस में बॉडी सेंटर्ड भी है, फेस सेंटर्ड भी है, एंड सेंटर्ड भी है, बट आप लोगों को अब कम से कम इतना ध्यान रखना है, ठीक है, आप लोगों का कम से कम इतना ध्यान रखना है आप लोगों को कि ये जो काम हमने किया अभी, इस काम से हमें क्या शिक्षा मिली? इस काम से हमें ये शिक्षा मिली कि कॉर्नर वालों के बारे में अगर कोई तुमसे पूछे कि बताओ कॉर्नर वालों ने कितना कंट्रीब्यूशन किया, तो कॉर्नर वालों का कंट्रीब्यूशन बोलो कितना, वन बाई एट। ये आपको मुंह जबानी रटा हुआ होना चाहिए कि हर कॉर्नर वाले का कंट्रीब्यूशन कितना, वन बाई एट, ठीक है। अच्छा, और सिंपल क्यूबिक में टोटल Atoms बराबर कितने, तो आपको वहां से मुंह खोलते बनना चाहिए कि सिंपल क्यूबिक में टोटल Atoms बराबर बोलो कितने आप लोगों के वन। वन कैसे आया है समझे ना, बिल्कुल इसी को हम लोग क्या कहते हैं, number of atoms per unit cell, कि एक Unit Cell में आखिर नंबर ऑफ Atoms कितने हैं। अभी लास्ट ईयर तक आप लोगों की बुक में ये जो वर्ड होता है ना, number of atoms per unit cell, इसको Z नामक सिंबल से हम शो किया करते थे। मतलब Z अगर किसी भी चीज का पूछा जा रहा है, इसका मतलब वो ये पूछना चाह रहा है कि वहां पे कितने number of atoms per unit cell है, बराबर। और Z एक अच्छा खासा सिंबल भी था, मुझे तो अच्छा लगता था, बट उन लोगों ने इस साल सिंबल चेंज कर लिया है। जब हम न्यूमेरिकल्स पढ़ेंगे तब मैं उस सिंबल के बारे में बात करूंगी, बट तुम्हें रटा हुआ रहना चाहिए कि number of atoms per unit cell simple cubic में कितना है, वन, और कॉर्नर वाला कितना कंट्रीब्यूट करता है, कॉर्नर वाला सिर्फ और सिर्फ कितना कंट्रीब्यूट करता है, एक वन बाई एट ही कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। कितना कंट्रीब्यूट करता है बोलो, वन बाई एट ही वो क्या कर पाता है, कंट्रीब्यूट कर पाता है। डन, आगे बढ़ते हैं। अभी फिलहाल ये जो आप लोगों के सामने आपको डायग्राम दिख रहा है, ये किस चीज का डायग्राम है, ये body centred cubic Unit Cell का है, ठीक है। ये क्या है, body centred cubic Unit Cell का है। अब body centred cubic Unit Cell होता क्या है, जैसा कि हमने कल सीखा था, कि आप लोगों के पास क्या होता है, मान लेते हैं एक क्यूब होता है, तो body centred cubic unit cell में हर कॉर्नर पर, हर कॉर्नर पर आप लोगों को कितने Atoms दिखते हैं? आठ। मैं मानती हूं कि अब तुमको पता चल चुका है कि आठ दिखते जरूर हैं, बट आठ रियलिटी में होते नहीं हैं, है ना। आठ रियलिटी में होते नहीं, रियलिटी में कितना होता है? सिर्फ वन बाय एट। मतलब अगर तुमसे पूछेगा कि ये एटम कितने का, तुम बोलोगे वन बाय एट का। ये एटम कितने का? वन बाय एट का। तो कॉर्नर में रहने वाले हर एटम, चाहे वो बॉडी सेंटर्ड के हो, चाहे वो सिंपल क्यूबिक के हो, या चाहे वो फेस सेंटर्ड के हो, रह कहाँ रहे हैं? कॉर्नर में। कॉर्नर वाला हर एटम कितना कंट्रीब्यूशन करता है आप लोगों का, कितना कंट्रीब्यूट करता है आप लोगों का, कितना कंट्रीब्यूट करता है आप लोगों का, वन बाय एट कंट्रीब्यूट करता है। ठीक है, बराबर कितना कंट्रीब्यूट करता है? वन बाय एट। तो बॉडी सेंटर आप लोगों का एक ऐसा Unit Cell होता है, ठीक है, जिसमें आपके आठ Atoms होते हैं कहाँ पे? कॉर्नर में। बट उन आठ Atoms के अलावा, जैसे तुम जिस कमरे में बैठे हो उस कमरे के टोटल देखना आठ कोने होते हैं, चार छत होती है, चार छत के कोने होते हैं और चार कोने नीचे फ्लोर के होते हैं। इन चारों कोनों पर one by eight, one by eight, one by eight atoms बैठे हैं। लेकिन इसके अलावा बीसीसी के अंदर उस कमरे के बीचों बीच, एकदम बीचों बीच एक एटम क्या है, रखा हुआ है। उस कमरे के एकदम बीचों बीच, हवा में एक बीच में एक एटम लटक रहा है। क्या वो एटम, ये एटम, ये जो मैं बीच में ये एटम बना रही हूँ और फिलहाल तुम्हें इस इमेज में दिख रहा है ये वाला एटम, ये वाला एटम कौन सा है आप लोगों का? बीच वाला एटम है। ये वाला एटम कौन सा है आप लोगों का? बीच वाला एटम है। क्या ये बीच वाला एटम किसी से शेयर होता है क्या? क्या ये बीच वाला एटम कभी किसी से शेयर होता है क्या? नहीं, है ना, वो तो किसी से शेयर नहीं होता। ठीक है, वो किसी से शेयर नहीं होता, वो तो किसी से शेयर नहीं होता। वो अपना अकेला Unit Cell के अंदर एकदम ठाट से रहता है। ठीक है, बराबर, वो अकेला Unit Cell के अंदर क्या रहता है आप लोगों का, अकेला ठाट से रहता है, वो किसी के साथ शेयर नहीं होता। ठीक है, यानी कि मैं ये कहूंगी कि इस बॉडी सेंटर्ड में रहने वाला वो बीच का एटम हंड्रेड परसेंट तरीके से किसका होता है, उस पर्टिकुलर Unit Cell का होता है। वो किसी के साथ शेयर नहीं होता। ठीक है, वो किसी के साथ शेयर नहीं होता, वो किसी के साथ शेयर नहीं होता। ठीक है, और जो चीज किसी के साथ शेयर नहीं होती, लेट से एक घर में एक इंसान रहता है, एक एप्पल मिला, वो खा गया पूरा का पूरा एक एप्पल। कोई तुमसे पूछेगा कि उस इंसान ने कितना एप्पल खाया, तुम क्या बोलोगे? उसने एक एप्पल खाया, एक। ऐसा थोड़ी ना बोलोगे वन बाई टू खाया, क्योंकि वो पूरा खा गया। तो सिमिलरली जैसे मैं तुमको ये कह रही हूँ कि कॉर्नर्स में रहने वाले एटम वन बाई एट कंट्रीब्यूट करते हैं, सिमिलरली जो बॉडी के बीचों बीच रहता है, please focus on my word, body के बीचों बीच, हाँ, अदरवाइज फ्यूचर में तुम्हें बहुत कंफ्यूजन होगा, मैडम आपने तो बीच का आता ना, फेस भी तो बीच में आता है। मैं बॉडी के बीचों बीच की बात कर रही हूँ, ठीक है, बॉडी के बीचों बीच की बात कर रही हूँ। बॉडी के बीचों बीच में रहने वाला आप लोगों का जो ये एटम है, ये कितना कंट्रीब्यूट करता है? कंप्लीटली इसका कंट्रीब्यूशन होता है वन। कितना कंट्रीब्यूट करता है? वन। वन यानी कि हंड्रेड परसेंट। क्यों ये वन कंट्रीब्यूट करता है? क्योंकि ये किसी के साथ शेयर नहीं हुआ होता है, क्योंकि ये किसी के साथ क्या नहीं हुआ होता है, शेयर हुआ हुआ नहीं होता है, इसीलिए इसका कंट्रीब्यूशन कैसा रहता है, एकदम वन का वन। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा कि बॉडी सेंटर्ड में कितने Atoms रह रहे हैं, तो तुम क्या कहोगे? बॉडी सेंटर्ड में देखो इस तरीके से Atoms रह रहे हैं, ये वाला कॉर्नर वाला वन बाई एट, ये कॉर्नर वाला वन बाई एट, ये कॉर्नर वाला वन बाई एट, ये कॉर्नर वाला वन बाई एट, नीचे में टोटल चार कॉर्नर्स होते हैं, ठीक है, ये वाला वन बाई एट, ये वाला वन बाई एट, ये वाला वन बाई एट, और ये पीछे एक छोटू सा हाइड हो गया, दिख नहीं रहा है, ये वाला भी वन बाई एट। तो बेसिकली आपके बीसीसी के अंदर कॉर्नर्स में कितना कंट्रीब्यूशन हो रहा है, one by eight, one by eight, one by eight, ऊपर के चार वन बाई एट, नीचे के चार वन बाई एट, इतने Atoms तो भैया बीसीसी में होते ही होते हैं। लेकिन इसके अलावा बीसीसी में एक एटम और होता है, और बोलो वो एक एटम आप लोगों का क्या कहलाता है, ठीक है, बताओ आप लोगों का वो एक एटम क्या कहलाता है? वो आप लोगों का एक एटम सिर्फ और सिर्फ बीचों बीच में रहता है, वो किसी के साथ शेयर नहीं होता, तो उसका कंट्रीब्यूशन होता है पूरा का पूरा वन। तो ऐसे में अगर कोई तुमसे पूछेगा कि बीसीसी में टोटल कंट्रीब्यूशन कितना हुआ, तो आप इन सारे वन बाय एट को ऐड कर लो, कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, और नीचे एक वन ऑलरेडी है, तो टोटल क्या होता है आप लोगों का, ठीक है, टोटल हो गया बोलो कितना, टू। यानी कि बीसीसी में अगर कोई तुमसे ये पूछे कि number of atoms per unit cell कितने हैं, तो आप उसको जवाब दोगे कितने हैं, टू है। एक स्टूडेंट को लगता है कि नौ है, नौ, उसको नौ क्यों लगता है? क्योंकि कॉर्नर में रहने वाले आठ और बीच में रहने वाला एक, है ना, उसको ये लगता है कॉर्नर में रहने वाले आठ, बीच में रहने वाला एक, नौ, तो टोटल बीसीसी में नौ Atoms होते हैं। बट नहीं, रियलिटी में बीसीसी में नेट Atoms कितने होते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो, ठीक है, जिसमें कॉर्नर वाले कितना कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, one by eight, one by eight contribute करते हैं, और बीच वाला कितना कंट्रीब्यूट करता है आप लोगों का, वन। ठीक है, वो वन क्यों कंट्रीब्यूट करता है? क्योंकि वो किसी के साथ शेयर हुआ नहीं रहता है। और कॉर्नर वाले वन बाय एट क्यों कंट्रीब्यूट करते हैं? क्योंकि वो आगे और आठ लोगों से शेयर हुए रहते हैं। ठीक है, अच्छा, तो अगर कोई तुमसे पूछेगा ये टू कैसे आया, तो क्या तुम उसको समझा नहीं सकते? बिल्कुल समझा सकते हैं कि देखिए मैडम, टोटल आठ कॉर्नर्स थे, इसीलिए एट, हर कॉर्नर का contribution one by eight plus बीच में रहने वाला एक एटम था और उसके कंट्रीब्यूशन बोलो कितना, वन। सो ये कैलकुलेशन करने पे हमारे पास आंसर बोलो कितना आ गया आप लोगों का टू। ठीक है, ये कितना आ गया टू। यही सेम चीज, यही सेम चीज आपको आपके टेक्स्ट बुक में भी लिखी हुई मिलेगी कि आपके पास जो body centred cubic unit cell होता है, हम जानते हैं कि body centred cubic unit cell में एट कॉर्नर पार्टिकल्स होते हैं और एक आपके क्यूब के सेंटर में रहता है। लेकिन, लेकिन अगर कोई तुमसे पूछे कि बीसीसी में कितने नेट पार्टिकल्स हैं, तो बीसीसी में कितने नेट पार्टिकल्स होते हैं? सिर्फ और सिर्फ दो। दो कैसे होते हैं ये तो समझ चुका है ना। ठीक है, अब हम लोग बातचीत किसके बारे में करनी है? एफसीसी के बारे में। बट एफसीसी के बारे में बातचीत करने से पहले इसी सेम चीज को हम लोग, मैंने अभी तुम्हें कैसा मैथमेटिक्स की भाषा में समझाया है ना, कि मैथमेटिक्स की भाषा में मैंने समझाया कि देखो कॉर्नर वाले वन बाई एट कंट्रीब्यूट करते हैं तो टोटल आठ कॉर्नर्स हैं, तो टोटल आठ कॉर्नर्स वाले कितना कंट्रीब्यूट करेंगे, ये मैंने तुम्हें मैथमेटिक्स की भाषा में समझाया, राइट। ये मैंने तुम्हें कैसे समझाया? मैथमेटिक्स की भाषा में। अब थोड़ा सा इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, एनिमेशन की भाषा में समझने की कोशिश करते हैं कि ये चीज़ हम लोगों के अपीरियंस वाइज हम लोगों को कैसी थी, कैसे प्रकार में रहती, और उसको हम लोग यहाँ पे अभी देखते हैं। ठीक है, चलो, तो बहुत ही सिंपल सा पार्ट है, ध्यान से समझेंगे। एक minute, I think internet connectivity is poor, नहीं बराबर है। देखो कैसा है आप लोगों का बीसीसी Unit Cell, ये देखो ये टोटल आठ Atoms हैं, ये कॉर्नर वाले, हर कॉर्नर के आठ Atoms को अगर आप निकालोगे तो देखो एक कंप्लीट स्पीयर बन गया, और सेंटर वाला वैसे का वैसे ही रह गया, है ना, सेंटर वाला आप लोगों का वैसे का वैसे ही रह गया। तो इनडायरेक्टली क्या मैं ये कह सकती हूँ कि बीसीसी में जो एक एटम बीच में रहता है वो एटम कंप्लीटली वैसे का वैसा ही दिखता है, और जो कॉर्नर्स में रहते हैं वो कॉर्नर में रहने वाले लोग क्या हो जाते हैं आप लोगों के, कॉर्नर में रहने वाले लोग क्या हो जाते हैं आप लोगों के, आप लोगों के सारे कॉर्नर्स को अगर आप कलेक्ट कर लोगे तो सारे कॉर्नर वाले मिलकर बोलो क्या कर लेते हैं आप लोगों का, क्या बना लेते हैं आप लोगों का एक कंप्लीट एटम बना लेते हैं। जैसे कि ये बीसीसी Unit Cell है, इसमें देखो एक एटम वो ऑरेंज कलर का ब्लू में है, और सॉरी बीच में है, और आजू बाजू टोटल आपको आठ लोग दिख रहे हैं, है ना? आठ लोग आपको टोटल आजू बाजू दिख रहे हैं। कैसे? अब देखो एक एक आजू बाजू वालों को निकालते जाओ, तो जैसे जैसे एक एक ब्लू वाला निकल रहा है, सारे ब्लू वाले मिलकर बोलो क्या बना लिए, एक आप लोगों का क्या बना लिए, कंप्लीट एक एटम बना लिए। इससे क्या शिक्षा मिलती है कि कॉर्नर्स के सारे एटम को जोड़ो तो एक एटम बनता है। क्या हमने यही सीखा था सिंपल क्यूबिक सेल में? सिंपल क्यूबिक सेल में क्योंकि सिर्फ कॉर्नर Atoms होते हैं, सिंपल क्यूबिक सेल में सिर्फ कॉर्नर Atoms होते हैं, सिंपल क्यूबिक Unit Cell में सिर्फ कॉर्नर Atoms होते हैं। और अगर आप उन सारे कॉर्नर Atoms को मिला दो तो क्या बन जाता है, एक कंप्लीट एटम बनता है। क्या ये चीज विजुअलाइज हो पा रही है? क्या ये चीज विजुअलाइज हो पा रही है? एक बार फिर से देखो, एक बार फिर से देखो, क्या ये चीज विजुअलाइज कर पा रहे हो कि सिंपल क्यूबिक Unit Cell में हम जानते थे कि क्या रहता है, सब कॉर्नर पे one by eight, one by eight, one by eight होता है, ठीक है। और अगर सारे कॉर्नर वालों को निकाल दें, निकालो एक एक करके सारे कॉर्नर्स वालों को, देखो निकाल रहे हैं, ये पहला कॉर्नर वाला आप लोगों का निकला, दूसरा आया, तीसरा आया, चौथा आया, पांचवा आया, छठवां आया, सातवां आया, आठवां आया, तो एक कंप्लीट एटम बन गया। ये बताता है कि सारे कॉर्नर्स वालों को मिलाओ तो क्या बनता है, एक एटम, ठीक है। सारे कॉर्नर्स वालों को मिलाओ तो क्या बनता है, आप लोगों का एक एटम बनता है। ये चीज क्या हमने सीखी है? यही चीज आपने सीखी थी, पढ़ो के ऊपर में सिखाया गया था कि सिंपल क्यूबिक Unit Cell में आप लोगों के पास क्या होते हैं, नेट एटम कितने होते हैं, वन होते हैं। यानी कि ऐसा लगता है कि आठ आठ एटम है, बट रियलिटी में रहता सिर्फ एक ही है। क्या इस चीज को अभी इस एनिमेटेड वीडियो को देखने के बाद क्या ये चीज कंफर्म हो गई कि आठों कॉर्नर वालों को मिलाओगे तो जाके एक एटम बनेगा? तो वैसे ही हम लोग अब बातचीत किसके बारे में कर रहे थे, बीसीसी के बारे में कर रहे थे। तो बीसीसी में आठ कॉर्नर वाले तो होंगे ही होंगे, नो डाउट, तो उनकी वजह से एक एटम, और जो बीच वाला ऑरेंज वाला है वो कहीं शेयर होता ही नहीं है, वो तो अकेला अपना बीचों बीच में अकेला रहता है, तो वो खुद एक एटम। तो बेसिकली टोटल Atoms कितने हो गए, दो। तो बीसीसी में नेट Atoms की संख्या कितनी होती है, दो, और सिंपल क्यूबिक में कितनी होती है आप लोगों के पास, आठ। ये बहुत ही प्रॉपर विजुअलाइजेशन है, एक बार फिर से इसको करके देखो। तुम लोगों को अगर नहीं समझ में आ रहा है बार बार देखो, देखो अगेन एक एक एटम अभी निकलना शुरू होगा, एक एटम निकलना अभी शुरू हुआ, देखो दूसरा कॉर्नर, तीसरा कॉर्नर, चौथा कॉर्नर, पांचवा कॉर्नर, छठवां कॉर्नर, सातवां, और अब ये आठवां बन गया आपका एक कंप्लीट एटम। और जो बीच वाला था ऑरेंज वाला, वो वैसे का वैसे ही है, क्योंकि तुम देखो ना अपन बीसीसी का क्या कर रहे हैं, अपन बीसीसी का पोस्टमार्टम कर रहे हैं। तो हम ये देखते हैं कि बीसीसी का पोस्टमार्टम करने पर जैसे जैसे हम ब्लू वालों को निकालते जाते हैं ऑरेंज वाला हमको जो फाइनली मिलता है वो कैसा मिलता है? कंप्लीट एटम मिलता है। हमें क्या मिलता है? कंप्लीट एटम। मतलब बीसीसी में आठों कॉर्नर्स के बीच में एक कंप्लीट एटम रहता है। ठीक है, तो I think मेरे हिसाब से अब ये चीज क्लियर हो गई होगी। इससे ज्यादा तो देखो अब इसमें नहीं बताने लायक। अब इससे शिक्षा क्या मिल गई कि कॉर्नर वाले Atoms कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, वन बाय एट। सेंटर पे रहने वाला एटम कितना कंट्रीब्यूट करता है, टोटल वन। ये आपको जन्म भर याद रखना है, ये आपको जन्म भर याद रखना है। ऐसा क्यों मैं बोल रही हूँ जन्म भर याद रखना है? मान लेते हैं आपको कोई कस्टमाइज्ड प्रॉब्लम दिया गया। What do you mean by the term customized problem? मान लेते हैं मैंने आपसे कहा कि लो आर्यन, तुम्हारे पास ये Unit Cell है, इस Unit Cell में ये मैं कुछ कॉर्नर्स पे तुमको एटम बनाकर दे रही हूँ। लो, ये मैंने आर्यन को कॉर्नर्स पे एटम बनाकर दे दिए और मैंने आर्यन को कहा कि मैंने मेरे Unit Cell में बॉडी के बीचों बीच एक बॉडी सेंटर वाला एटम रखा है। अब जरा भाई जा, इसमें number of Atoms per Unit Cell कितना होगा ये तू निकाल के दे। तो जो रट्टा मारने वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो क्या सोचते हैं, अच्छा बॉडी के सेंटर पे रखा है तो वो लोग आओ देखते हैं ना ताओ पटापट आंसर बक देते हैं अपने मुँह से। बोलो कितना, वो कितना बक देते हैं अपने मुँह से आंसर आप लोगों का टू। क्यों? क्योंकि उन्होंने रट्टा मारा हुआ रहता है। उन्होंने क्या मारा हुआ रहता है? रट्टा मारा हुआ रहता है। ठीक है, बराबर। उन्होंने क्या मारा हुआ रहता है? रट्टा, कि बॉडी सेंटर में तो दो आता है, बट वो ये नहीं सोचते बॉडी सेंटर में दो तब आता है, ठीक है, हाँ आप लोगों का दो तब आता है जब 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 आप लोगों के हर कॉर्नर में आठ आठ एटम होते, मतलब हर कॉर्नर के पास एक एक एटम होता है। बट यहाँ पे मैंने जो आर्यन को फिगर दिया उसमें कॉर्नर पे एक ये एटम है तो इसकी वजह से वन बाय एट, ये एक एटम है इसकी वजह से वन बाय एट, ये एक एटम है इसकी वजह से वन बाय एट, ये एक एटम है इसकी वजह से वन बाय एट, ये एक एटम है इसकी वजह से है वन बाय एट, बट बाकी पोजिशंस पे तो एटम ही नहीं है, तो उनकी वजह से कहाँ कोई वन बाय एट, जब एटम ही नहीं है तो काय का कंट्रीब्यूशन, समझ रहे हो? तो अगर कोई तुमसे यहाँ पूछेगा number of Atoms per Unit Cell कितना है, तो तुम पहले काउंट करना कि कॉर्नर पे एटम कितना है, एक दो तीन चार पांच, यहाँ तो सिर्फ पाँच ही कॉर्नर एटम है, कोई बात नहीं, तो five into one by eight. अच्छा सेंटर पे कितना है बॉडी के, एक, और सेंटर वालों का कंट्रीब्यूशन भी भैया कितना होता है, एक, तो ये कितना हो जाएगा five by eight plus one, ठीक है, ये कितना हो जाएगा आप लोगों का थर्टीन बाई एट, ये इस तरीके से। मतलब कस्टमाइज्ड प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो कस्टमाइज्ड प्रॉब्लम से डरने का नहीं, तो इसीलिए आपके बेसिक स्ट्रांग होने चाहिए। बोलो क्या आप लोगों का ये कि हर कॉर्नर एटम पे बोलो कितने Atoms रहते हैं आपके एक, और हर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन बाई एट, और जो बॉडी के सेंटर में रहता है उसका कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन, क्योंकि वो कभी किसी के साथ शेयर नहीं होता, बराबर, वो कभी किसी के साथ आपका शेयर नहीं होता है, इसीलिए ऐसा, समझ रहे हो? ओके, अब हम लोग हमारे तीसरे Unit Cell के बारे में पढ़ेंगे, that is face centred cubic unit cell. देखो बुक्स में ये चीज ना बहुत ही इजीली तीन लाइन में खत्म कर दी जाती है। अब तुम्हें लगेगा कि इतने छोटे से टॉपिक को पढ़ाने के लिए आपका एक घंटा ले लिया, तो देखो मैं जानती हूँ ये बहुत ही छोटा टॉपिक है, हम में से मैक्सिमम लोग इंक्लूडिंग मी ऑल्सो, जब हम इलेवेंथ में थे हमने इस चीज़ को रट लिया था कि अच्छा कॉर्नर वाले का कंट्रीब्यूशन इतना, इसका कंट्रीब्यूशन इतना, क्योंकि विजुअलाइजेशन नहीं हो पाती। इमेजिन कैसे करोगे तुम थ्री डी चीज को, कुछ लोग मैं भी कर सकते हो, भाई मैं तो नहीं कर सकती, है ना। तो ऐसे में इसीलिए इस टॉपिक को समझना जरूरी है ताकि हमें जिंदगी भर याद रहे, हम रट्टा ना मारे, और रट्टा मारे भी तो हमको पता होना चाहिए कि किस तरीके से वो चीज हुई है। अब बात आती है face centred cubic unit cell की। तो कल तुम्हें बताए थे कि face centred cubic unit cell क्या होता है, बताओ क्या होता है। एक ऐसा क्यूब जिसके कॉर्नर्स पर एटम होते हैं, देखो हर कॉर्नर पे एटम है, ऊपर में चार और ये आपके नीचे में चार, लेकिन इसके अलावा टोटल छह फेसेस होती हैं। जिस कमरे में तुम बैठे हो गिनो उसकी छह फेसेस है कि नहीं है, एक सामने, एक पीछे, एक ऊपर, एक नीचे, एक लेफ्ट और एक राइट, टोटल छह फेसेस है ना। हर फेसेस के सेंटर पे एक एटम होता है, हर फेसेस के सेंटर पे एक एटम होता है, यानी कि face centred cubic unit cell में आपके पास एट कॉर्नर्स और हर कॉर्नर पे क्या होता है, एक एटम होता है, ईच एटम है ना। और ईच फेस, टोटल कितनी फेजेस होती हैं, छह, बट ईच फेस पे आपका एक एटम होता है। अब भैया कॉर्नर की कहानी तो तुम लोग बार बार सुन सुन के मेरे हिसाब से पक गए होगे, ठीक है, आप लोग पक गए होगे, मैं लेकिन फिर भी वही कहानी वापस से रिपीट कर देती हूँ कि कॉर्नर वाला कितना कंट्रीब्यूट करता है, one by eight, one by eight, one by eight, one by eight, चाहे वो सिंपल क्यूबिक का कॉर्नर वाला हो, चाहे वो बॉडी सेंटर्ड का कॉर्नर वाला हो, या चाहे वो आप लोगों के फेस सेंटर्ड या फिर एंड सेंटर्ड, या चाहे कोई रैंडम ही क्वेश्चन क्यों ना हो, कॉर्नर वाला हमेशा कितना शेयर करेगा, वन बाई एट कंट्रीब्यूट करेगा। अब जैसे लास्ट वाले टॉपिक में मैंने तुम्हें ये बताया कि बॉडी के सेंटर वाला, बॉडी के सेंटर वाला कभी भी किसी और के साथ शेयर नहीं होता। बॉडी के सेंटर वाला कभी भी किसी और के साथ शेयर नहीं होता। तो एक स्टूडेंट के दिमाग में ये डाउट आता है, क्या फेस सेंटर वाले भी किसी के साथ शेयर नहीं होते क्या? ये उनके दिमाग में पहला डाउट होता है। तो कुछ लोगों को तो लगता है कि हाँ ये लोग भी शेयर नहीं होते, बट नहीं, ये लोग शेयर होते हैं। ठीक है, ये जो फेस सेंटर्ड वाले लोग होते हैं ना, ये बॉडी सेंटर्ड वालों के जैसे हंड्रेड परसेंट नहीं होते। ये लोग क्या होते हैं, ये लोग शेयरिंग करते हैं, ये लोग शेयरिंग में बिलीव करते हैं, शेयरिंग कर करके एटम को खाते हैं, ये लोग शेयरिंग करते हैं। बट अगेन क्वेश्चन, अगर शेयरिंग हो रही है तो कितने लोगों के बीच में हो रही है? ठीक है, अगर शेयरिंग हो रही है तो कितने लोगों के बीच में हो रही है? दो लोगों के बीच में हो रही है तो one by two, one by two कहेंगे। तीन लोगों के बीच में हो रही है तो one by three, one by three कहेंगे। चार लोगों के बीच में हो रही है तो one by four, one by four, one by four कहेंगे। बट हमें पता होना चाहिए ना यार कितने लोगों के बीच में हो रही है। तो देखो, इसको समझते हैं कि ये चीज कैसी होती है। आप लोगों का ये मान लो एक Unit Cell, मैंने क्या कहा था, आजू बाजू बहुत सारे Unit Cells होते हैं, है ना। तो हम लोग बाजू में एक और Unit Cell बना देते हैं। अब मेरी ड्राइंग उतनी अच्छी नहीं है तो मैंने ऐसा ही रैंडम एक रफ सा Unit Cell बना दिया, ठीक है। अब तुम ये देखो कि ये वाली जो दीवार है, ये वाली जो दीवार है, ये दोनों Unit Cell में कैसी है, कॉमन दीवार है। तो अगर इस कॉमन दीवार पे अगर आप कोई एटम रखोगे तो एटम वो दोनों का होगा, वो लेफ्ट वाले Unit Cell का भी होगा और राइट वाले Unit Cell का भी होगा। यानी कि अगर हम लोग फेस के सेंटर पे एटम रखते हैं और अगर मैं ये कहती हूँ कि वो फेस सेंटर वाला एटम शेयर हो रहा है तो वो कितने लोगों के बीच में शेयर होता है, बिटवीन टू Unit Cells वो शेयर होता है। खत्म, डाउट ही खत्म, ठीक है कि वो कितने लोगों के बीच में शेयर होता है। आप लोगों के, आप लोगों के बोलो कितने इसमें शेयर होता है, आप लोगों के दो Unit Cells के बीच में शेयर होता है। दो लोगों के बीच में एप्पल बट रहा है तो पहले वाले को बोलो कितना मिलेगा उस एटम का, वन बाई टू, और दूसरे वाले को भी उस एटम का कितना मिलेगा, वन बाई टू, क्योंकि दो लोगों के बीच में शेयर हो रहा है, है ना, क्योंकि दो लोगों के बीच में शेयर हो रहा है। तो इसीलिए हर फेस पे रहने वाले एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, one by two, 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 one by two. ध्यान रखना, कॉर्नर में रहने वालों का कितना होता है, one by eight, one by eight, one by eight. Body के सेंटर में रहने वालों का कितना होता है, वन, क्योंकि वो किसी के साथ शेयर नहीं होते। और फेस पे रहने वालों का कितना होता है, one by two, one by two, one by two, क्योंकि हर फेस पे रहने वाला एटम क्या करता है, अपने बाजू वाले Unit Cell के साथ शेयर होता है।
ठीक है, अभी फिलहाल मैं इसी पर्टिकुलर डायग्राम को इस तरीके से दिखाती हूँ कि एक्चुअली में face centred cubic unit cell दिखता कैसा है। ऐसा दिखता है। देखो, आपको ये डायग्राम पूरी तरीके से विजुअलाइज नहीं हो रहा होगा क्योंकि इसमें बेसिकली आपको पूरे Atoms दिख नहीं रहे। जैसे ये एक तो दिख रहा है, दो दिख रहा है, तीन दिख रहा है, चार दिख रहे हैं, ऊपर के चार लोग दिख रहे हैं। मैं इन ऊपर के चार लोगों को ज्वाइन कर देती हूँ। देखो ये मैंने ज्वाइन कर दिया, तो don't you think यहाँ पे एक फेस क्रिएट हो गया, ये टॉप फेस, ऊपर छत क्रिएट हो गई, छत छत। अब देखो इस छत के बीच में ये ग्रीन कलर का एटम दिख रहा है। तो बेसिकली ऐसा होता है कि एक फेस के बीच में एक एटम, ठीक है। अच्छा, अब एक काम करो, इन चार Atoms को ज्वाइन करो, ये इन चार Atoms को ज्वाइन करो, ये एक ज्वाइनिंग, यहाँ से लेके यहाँ तक दूसरी ज्वाइनिंग, यहाँ से लेके यहाँ तक तीसरी ज्वाइनिंग और यहाँ से लेके यहाँ तक चौथी ज्वाइनिंग। दिख रहा है क्या इनके बीच में तुमको ये एटम दिख रहा है? ये एटम दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। तो इससे हमें ये समझ गए हम लोग, ठीक है। चलो एक और बना लेते हैं, एक और क्रिएट कर लेते हैं, लाइक that. आप इसको ज्वाइन करो, आप इसको ज्वाइन करो, आप इन दोनों को ज्वाइन करो, आप इन दोनों को ज्वाइन करो। क्या इनके बीच में ये ग्रीन एटम दिख रहा है? दिख रहा है। तो इससे हमें इतना तो समझ में आ गया कि हर फेस के बीच में, सॉरी हाँ, हर फेस के बीच में एक एटम होता है, बराबर। मतलब मैं झूठ नहीं कह रही थी, सही में हर फेस के बीच में क्या होता है, आप लोगों का एक एटम होता है, बराबर बराबर। हर फेस के बीच में क्या होता है, आप लोगों का एक एटम होता है, बराबर। अच्छा, तो ये एक हम लोगों की बातचीत क्लियर हो गई। अब बात आती है कि वो एक एटम दो लोगों के बीच में आखिर कैसे शेयर हो रहा है, कैसे, ठीक है, कैसे शेयर हो रहा है, ठीक है। अच्छा, तो इसके लिए आप इमेजिन करिए आपके पास एक टेनिस की बॉल है। आपने टेनिस की बॉल से, चाकू से उस बॉल के दो इक्वल टुकड़े कर दिए, यानी कि आपके पास देखो ये एक टेनिस की बॉल थी, आपने ये एक टुकड़ा कर दिया, ये आपने दूसरा टुकड़ा कर दिया, ये बीच से मैंने उनको काटा हुआ है, तो ये पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट है ना। अगर मैं ये बीच का पार्टीशन, ये पार्टीशन मतलब कॉमन दीवार, अगर मैं इस कॉमन दीवार को हटा दूं तो देखो Atoms एक दूसरे के थोड़ा थोड़ा क्लोज आने लगे हैं। अगर मैं थोड़ा और उनको क्लोज लाऊं तो देखो दोनों एक दूसरे के क्लोज आने लगे हैं। और अगर मैं Atoms को और क्लोज लाऊं तो बेसिकली क्या होता है, एक कंप्लीट एटम बनता है। यानी कि अगर आपके पास घर में दो कटोरी है, दो कटोरी को अपने दोनों हाथों में रख लो दूर दूर, ठीक है? फिर दोनों कटोरियों को एक दूसरे के पास लाना शुरू करो। तो क्या देखोगे? कुछ इस तरीके का पैटर्न बन जाएगा, ये कुछ इस तरीके का दोनों कटोरियाँ एक दूसरे को कवर कर लेंगी, है ना? बस। तो ऐसे ही जब कोई एटम कहाँ रहता है बोलो? फेस में रहता है। तो फेज में रहने वाले एटम के साथ क्या होता है? फेज में रहने वाले एटम के साथ वो क्या होती है? शेयरिंग होती है। वो शेयर होता है किसके साथ? अपने बाजू वाले के साथ। और सिर्फ क्योंकि ये शेयरिंग दो लोगों के बीच में हो रही है तो इस वजह से ये वाली जो पर्टिकुलर चीज होती है, ये आप लोगों की क्या होती है बोलो? ये one by two, one by two contribute करती है। ये one by two, one by two contribute करती है। कितना कंट्रीब्यूट करती है? One by two, one by two. ठीक है। अच्छा, अब अगर कोई तुमसे बोलेगा कि एक्चुअल में face centred cubic unit cell कैसा दिखता है, तो देखो ऐसा दिखता है कि कॉर्नर पे एक एटम नहीं होता है, बल्कि सिर्फ कितना होता है? वन बाई एट। इस वाले कॉर्नर में भी एक एटम नहीं होता है, बल्कि सिर्फ कितना होता है? वन बाई एट। इस वाले कॉर्नर में भी कितना एटम होगा? वन बाई एट। इस वाले में भी कितना होगा? वन बाई एट। ये वाले कॉर्नर में भी कितना होगा? वन बाई एट। इस वाले कॉर्नर में भी कितना होगा? वन बाई एट। इस वाले कॉर्नर में भी कितना होगा? वन बाई एट। और एक पीछे की तरफ हिडन भी है, वो दिख नहीं रहा है इस डायग्राम में, वो भी कितना होगा? वन बाई एट। और हर फेज में जो एक एटम होता है, देखो वो आधी कटोरी के जैसा दिख रहा है, देखो दिख रहा है कटोरी के जैसा। कंप्लीट एटम कैसा दिखता? कंप्लीट एटम ऐसा दिखता, ऐसा दिखता। क्या ये कंप्लीट एटम है क्या? नहीं, उसका आधा पोर्शन इसके ऊपर रहने वाले, ठीक है, इसके ऊपर रहने वाले Unit Cell के पास होगा। ये जो ऊपर की तरफ जो Unit Cell होगा ना, उस Unit Cell में आप लोगों का बचा हुआ एटम का पार्ट क्या होगा? घुसा होगा। इस तरीके से देखो, ये ऐसे वो नीचे रहेगा, थोड़ा सा पार्ट नीचे है और उसका आधा पार्ट वो ऊपर के Unit Cell में है, ठीक है। तो बेसिकली फेज में रहने वाले जो Atoms होते हैं, फेज में रहने वाले जो Atoms होते हैं, वो हर फेज में कितना कितना होते हैं? आधा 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 होते हैं। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा कि एफसीसी में नेट Atoms कितने हुए, तो तुम क्या कहोगे कि अच्छा भाई मेरे पास आठ कॉर्नर्स हैं, इसीलिए एट, हर कॉर्नर्स का contribution one by eight plus मेरे पास टोटल छह फेजेस हैं, हर फेज में रहने वाले एटम का कंट्रीब्यूशन बोलो कितना? One by two. So calculation करो, तुम्हें ये आंसर कितना मिल जाएगा? फोर। सो बेसिकली आप लोगों के, अच्छा फोर, एक मिनट, हाँ, यानी कि आप लोगों के फेस सेंटर्ड में रहने वाले, face centred cubic unit cell में रहने वाले जो Atoms हैं, उनका जो नेट आता है वो नेट कितना आता है बोलो? चार आता है। नेट कितना आता है बोलो? चार। क्या ये चीज सही है? क्या हमने ये चीज सही सीखी कि नहीं सीखी? एक बार बुक के साथ भी देख लेते हैं। तो देखिए ये रहा आपका face centred cubic unit cell. पूरी दुनिया जानती है कि इसके पास आठ कॉर्नर्स होते हैं और इसके पास छह फेजेस होती हैं।
हर कॉर्नर पे एक एटम होता है, जिसका कंट्रीब्यूशन बोलो कितना होता है? वन बाय एट। हर फेस के बिटवीन में, मिड में एक एटम होता है, जिसका कंट्रीब्यूशन बोलो कितना होता है? आपका वन बाई टू। तो ऐसे में टोटल पार्टिकल ये कितने हो जाते हैं? चार हो जाते हैं। ठीक है, कितने हो जाते हैं? चार हो जाते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का? बस खत्म। यही हमारी छोटी सी कहानी थी। तो बस ध्यान रखेंगे, हर कॉर्नर पार्टिकल कितने लोगों के साथ शेयर होता है? आठ लोगों के साथ। फेस पे रहने वाला कितने लोगों के साथ शेयर होता है? दो लोगों के साथ। अच्छा, और मैं एक और चीज बता देती हूँ, एज में रहने वाला कितने लोगों के साथ शेयर होता है? चार के साथ। इसको ना वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ये लोग है ना एक्चुअली भूल जाते हैं। मैं बता देती हूँ एज का मतलब क्या होता है। देखो अब मान लेते हैं, अच्छा पहले अपन इसकी विजुअलाइजेशन देख लेते हैं कि आखिर ये चीज दिख कैसी रही होगी। दो मिनट। हम्म, देखो ये तुम लोगों का एक face centred cubic unit cell है, ऐसा ही हम लोगों को दिखता है। आठ कॉर्नर्स, छह बीच में हर फेसेस के, बस खत्म। अब अगर मैं ये मान के चलूं कि यहाँ पर आप लोगों का हर एटम क्या हो रहा है, फेस वाला इस तरीके से डिवाइडेड था, तो देखो डिवाइडेड हटने के बाद दोनों Atoms क्लोज आए, एक कंप्लीट एटम बन गया। इससे ये समझ में आता है कि फेस में रहने वाला हर एक एटम क्या होता है, डिवाइड होता है, और डिवाइड होने के बाद कंप्लीट बन जाता है। तो एक्चुअली में आप लोगों का एफसीसी ऐसा दिखता है। अब एक काम करो, इसके हर कॉर्नर Atoms को हटाना शुरू करो। तो जैसा कि हम लोग प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी सीख चुके हैं, अभी अभी बीसीसी में मैंने बताया था ना उसके एनिमेशन में कि सारे कॉर्नर्स वालों को अगर हटा दोगे तो क्या होगा, सारे कॉर्नर्स वाले हट कर क्या बनाते हैं, एक एटम। बताया था कि नहीं बताया था? बताया था। तो देखो सारे कॉर्नर्स वालों को हटा दिया और एक ब्लू एटम बन गया। Do you agree? Okay. अब इवन अभी अभी इसी वीडियो में मैंने तुमको बताया कि जो फेस पे रहने वाले Atoms होते हैं, जो फेस में हैं, उनके बीच में ये आपको दीवार दिख रही है, ऐसी दीवार पार्टीशन होता है, तो जिसकी वजह से उनके दो टुकड़े हो जाते हैं। अब अगर आप उस दीवार को हटा दो, ठीक है, हटा दिया, अब देखो तो अगर उन दोनों Atoms को मैं ज्वाइन करूंगी तो दो आधे आधे मिलकर क्या बनाते हैं, एक कंप्लीट एटम बनाते हैं। दो आधे आधे मिलकर बोलो क्या बनाते हैं, कंप्लीट एटम बनाते हैं। तो अभी जो मेरे पास ये एफसीसी आपको दिख रहा है, इस एफसीसी में सारे कॉर्नर्स हटा दो, सारे कॉर्नर्स देखो हट गए, क्या बनाया, एक कंप्लीट, दो आधे हटे एक कंप्लीट, अगेन दो लोग आधे हटे अगेन एक कंप्लीट, अगेन दो आधे लोग हटे अगेन एक कंप्लीट। बोलो कितने Atoms क्रिएट हो गए टोटल, चार Atoms क्रिएट हो गए। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हम लोगों के पास एफसीसी।
इस एफसीसी में बेसिकली कितने Atoms होते हैं नेट आपको के चार Atoms होते हैं। ठीक है, क्या ये बात समझ गई, क्या होता है, कैसा होता है? डन। अब जो बुक में एक वर्ड लिखा था ना कि एज सेंटर वालों के कितना होता है, उसको समझा देती हूँ मैं। पहले यहाँ लिख ले, हम लोग मार्किंग कर लेते हैं, इसको भूलना नहीं है कभी, चाहे कुछ भी हो जाए, कि कॉर्नर वालों का कंट्रीब्यूशन कितना, वन बाई एट, क्योंकि आठ लोगों से शेयर होते हैं। फेस वालों का कंट्रीब्यूशन कितना, वन बाई टू, क्योंकि दो लोगों से शेयर होता है। एज वालों का कंट्रीब्यूशन कितना, वन बाई फोर, क्योंकि चार लोगों से शेयर होता है। और बॉडी के सेंटर में रहने वाला किसी के साथ शेयर नहीं होता, इसीलिए उसका कंट्रीब्यूशन बोलो कितना, एक। अब मैं ये एज वाली चीज तुमको बता देती हूँ। अब जैसे मान लेते हैं आप लोगों के पास ये एक Unit Cell है, इस Unit Cell की एजेस, जैसे आपको पता है वर्टेक्स मतलब कोने, फेजेस मतलब सरफेस, तो एजेस का मतलब भी तो आपने बचपन में फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड में सीखा ही होगा। इसको कहते हैं एज, इसको कहते हैं एज। एज ये दिख रहा है एज। अब गिनो ऐसी कितनी एजेस हैं, पहले तो गिनो, चलो पहले गिन लेते हैं। एक एज, दूसरी एज है ना, तीसरी एज, चौथी एजेस, मतलब चार एजेस तो यहाँ है। नीचे की तरफ गिनो कितनी है, पांचवी एज, छठवीं एज, सातवीं एज और ये आठवीं एज, आठ तो ऐसी हो गई। अच्छा अब लेफ्ट में गिनो, नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्व, यानी कि एक क्यूब के अंदर में टोटल बारह एजेस होती हैं। और आपके कितने फेजेस होते हैं, सिक्स फेजेस होते हैं। कितने फेजेस होते हैं, सिक्स। और वर्टेक्स कितने होते हैं, आठ वर्टेक्स होते हैं, या फिर मैं ये कहूँ आठ कॉर्नर्स होते हैं। आपको पता होना चाहिए ना कौन कितना कितना होता है, ठीक है। अच्छा अब एज पे रहने वाले आप लोगों के Atoms कैसे दिखते हैं? आपको बेसिकली उन्हें एज के सेंटर में रखना है। आपको कहाँ रखना है, एज के सेंटर में। ये उतना फेमस नहीं है बट फिर भी पता होना चाहिए। यहाँ पे एक, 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 ये ऐसा। और ये जो एज में रहने वाले लोग होते हैं, इनका कंट्रीब्यूशन बोलो कितना होता है, इन लोगों का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, one by four, one by four, one by four, ये कहना चाह रहे थे। तो अभी तुम लोगों को ये चीज समझ में आई कि नहीं आई, बताओ। कोई कंफ्यूजन है तो पहले सोचो उस बारे में।
समीक्षा, मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि वो गिवन इक्वेशन को इस फॉर्मेट में डायरेक्ट कैसे कर दिया, क्योंकि तुमको तो आ ही नहीं रहा है इक्वेशन सिंप्लीफाई करना, तो तुमने आंसर कैसे लिख दिया डायरेक्ट, ये भी टेन ए प्लस वो भी कैसे आ गई, समझाओ।
ठीक है, ये ऐसा होता है। तो पूरी कहानी का सारांश हम समझ लेते हैं कि पूरी कहानी का सारांश क्या है। पूरी कहानी का सारांश ये है कि कॉर्नर्स में रहने वाले एटम, आपको लगता है कि वो एक्चुअली कॉर्नर्स में कंप्लीटली है, बट क्या वो कंप्लीटली होते हैं? नहीं।
क्या बॉडी के सेंटर में रहने वाले Atoms कंप्लीटली बॉडी के सेंटर में होते हैं? हाँ। क्या फेस के सेंटर में रहने वाले एटम क्या कंप्लीटली फेस के होते हैं? नहीं। कितने लोगों के बीच में शेयर होते हैं? दो लोगों के बीच में। एजेस के सेंटर में रहने वाले Atoms क्या कंप्लीटली उस Unit Cell के होते हैं? नहीं। ठीक है, क्या वो कंप्लीटली एज के होते हैं? नहीं। वो कितने लोगों के बीच में शेयर हो रहे होते हैं? चार। इसीलिए उनका कंट्रीब्यूशन कितना होता है? वन बाय फोर। तो इनडायरेक्टली कहना क्या चाह रहे हैं हम लोग? कॉर्नर वाले आठ लोगों के साथ शेयर हुए, बॉडी वाले किसी के साथ शेयर नहीं हुए, फेस सेंटर्ड वाले दो लोगों के साथ शेयर हुए, एज सेंटर वाले चार लोगों के साथ शेयर हुए। देयरफॉर कॉर्नर में रहने वालों का कंट्रीब्यूशन कितना? वन बाय एट, फेस में रहने वालों का कंट्रीब्यूशन कितना? वन बाय टू, एज में रहने वालों का कंट्रीब्यूशन कितना? वन बाय फोर, और बॉडी में रहने वालों का कंट्रीब्यूशन कितना? वन। ये आपको मुंह जबानी पूरे सॉलिड स्टेट में रट्टा मारे के होना चाहिए। पॉइंट नंबर तीन, बोलो क्या एक सिंपल क्यूबिक Unit Cell में हमें ऐसा लगता है कि आठ Atoms होते हैं, बट क्या रियलिटी में आठ Atoms होते हैं क्या? नहीं, रियलिटी में सिर्फ और सिर्फ कितना होता है? एक एटम। कैसे? मैं ऑलरेडी पूरे वीडियो भर में वही सिखा रही हूँ यार, अब वापस थोड़ा सिखाऊंगी फिर से। एक होता है। हमें ऐसा लगता है कि बॉडी के सेंटर में आठ नौ Atoms होंगे, बट क्या रियलिटी में नौ Atoms होते हैं क्या? नहीं, रियलिटी में नौ Atoms नहीं होते। कितने होते हैं? सिर्फ और सिर्फ दो। फेस सेंटर में कितने होते हैं रियलिटी में? चार। बस खत्म। अच्छा, एज सेंटर का मैंने आपको निकाल कर नहीं दिया, लेकिन हम एज सेंटर का निकाल सकते हैं। हम कोई भी देखो कस्टमाइज प्रॉब्लम कर सकते हैं, हम कोई भी कस्टमाइज प्रॉब्लम कर सकते हैं, उसके लिए हम लोगों को अब कोई तकलीफ नहीं होगी। जैसे मान लेते हैं एक क्वेश्चन में बोला गया कि चार कॉर्नर Atoms हैं, ठीक है, आपने बोला चार रसगुल्ले बांध दो, आपने कहा दो एज नहीं, दो नहीं, बारह एज वाले एटम ले लो, है ना, आपने कहा एक बॉडी सेंटर वाला ले लो, और आपने कहा तीन फेस सेंटर वाला ले लो, और तुमने ये कस्टमाइज्ड प्लान मुझको दिया और बोला मैडम लो अब आप इसका नेट एटम बताइए उस एक Unit Cell में कितने हैं, आप ये निकाल कर दिखाओ। तो मैंने कहा ठीक है, क्या दिक्कत है, निकाल लेंगे। बस आपको पता होना चाहिए किसका कितना कितना कंट्रीब्यूशन होता है। कॉर्नर वाले का contribution one by eight, edge वाले का contribution one by four, body वाले का कंट्रीब्यूशन वन, फेस वाले का कंट्रीब्यूशन वन बाई टू। खत्म कहानी, सिंपल। अब बोलो कॉर्नर वाला कितना, one by eight multiply by कितने हैं, चार। एज वाला कितना, वन बाय फोर है कितने, बारह। बारह लेने को कहा है ना, इसीलिए ठीक है, जितना लेने को बोला गया उतना। अगर नहीं बताया है कितना लेना है तो टोटल जितने होते हैं सारे के सारे ले लो। कॉर्नर कितने होते हैं? आठ, सारे ले लो। बट अगर बोला है पाँच कॉर्नर तो पाँच ही लेना, चार बोला है तो चार ही लेना, ठीक है। Plus one into one plus कितना हो जाएगा? Three into one by two. क्या ये बात समझ रहे हो? बस कैलकुलेशन करनी है तुमको। कितना हो गया? वन बाई टू प्लस ये कितना हो गया? थ्री प्लस वन, ये हो गया थ्री बाई टू। तो ये कितना हो जाएगा? Four plus four by two, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा? फोर प्लस आपका टू, यानी कि बोलो कितना? सिक्स। यानी कि मेरे इमेजिनरी Unit Cell में नंबर ऑफ Atoms कितने हैं? सिक्स। तो इस तरीके से तुम्हें किसी भी Unit Cell के अंदर या तो वन मार्क के एमसीक्यू में या वन लाइन के क्वेश्चन में, ठीक है, ये डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, डायरेक्टली आप लिख सकते हो, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली आप इस चीज को लिख सकते हो। पूछा जा सकता है या तो डिराइव करने को बोला जा सकता है कि बताओ कि दो Atoms कैसे हैं, या फिर बोला जा सकता है कि कितने हैं डिराइव करके दिखाओ। तो क्या करना है, बस एक डायग्राम बनाना है। डायग्राम मैं बताऊँगी कैसे लिखना है स्टेटमेंट वगैरह वो अच्छे से पूरे मार्किंग के साथ, ठीक है। बस ये इतना सा आसान सा टॉपिक है, number of Unit Cell per atom. तो आप कितना कौन कंट्रीब्यूट करता है, अगर ये याद रख पाने में सफल हो तो इस क्वेश्चन में आपको किसी भी प्रकार की कोई भी तकलीफ नहीं होगी। देख लेते हैं इससे रिलेटेड कोई सवाल हम लोगों की एक्सरसाइज में है क्या? हम्म, नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। चलो देखो एक सवाल है, बताइए कैलकुलेट बोल रहा है number of Atoms in FCC Unit Cell. तो आपको क्या करना है, पहले ड्रॉ करना है कि एक एफसीसी कैसे दिखेगा, कैसा ड्रॉ करोगे, ज्यादा हाई फंटूश ड्रॉ नहीं करना है, हाँ? बस ये कॉर्नर में होते हैं ऐसे, जैसा मैंने कल ड्रॉ किया था ना वैसे ही हर फेस के सेंटर में एक बस। उसके बाद आपको सेकंड पॉइंट क्या लिखना है कि ईच कॉर्नर एटम कितना कंट्रीब्यूट करता है, बोलो one by eight. Third point क्या लिखना है कि ईच, अ, क्या नाम है, फेस सेंटर्ड एटम ये कितना कंट्रीब्यूट करता है, वन बाई टू। सो दे चौथा पॉइंट क्या लिखोगे, therefore number of Atoms FCC में कितने हो गए, eight into one by eight plus six into one by two, और कैलकुलेशन करके दिखा देना ऐसे। अब ये एट क्यों आया, क्योंकि टोटल आठ कॉर्नर्स होते हैं। ये सिक्स क्यों आया, क्योंकि टोटल छह फेजेस होते हैं, बराबर। बस अब ये क्वेश्चन तो बुक में दिया है, बट जरूरी है क्या पेपर में एफसीसी के बारे में ही पूछा जाए, बीसीसी भी पूछ सकता है, सिंपल क्यूबिक भी पूछ सकता है। तो इनडायरेक्टली तुम्हें अपनी आज की नोट्स कॉपी में टोटल तीन क्वेश्चन बनाने हैं। पहला, calculate the number of Atoms in simple cubic, BCC, FCC. सभी के लिए एक ही पैटर्न रखोगे, पहले ड्राइंग और उसके बाद कौन कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, तीसरा पॉइंट में भी कौन कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, और चौथे में उनकी कैलकुलेशंस। ये तीन क्वेश्चन तो तुम्हें रखने ही रखने हैं।
अच्छा, अब उसके बाद चौथा क्वेश्चन तुम क्या लिखोगे, बराबर चौथा क्वेश्चन तुम लोगों को मैं एक दे रही हूँ, टेक्स्ट बुक में कुछ है क्या नहीं। चौथा क्वेश्चन चलो मैं फ्रेम कर देती हूँ आज के नोट्स के लिए। क्या लिखना है आप लोगों को चौथा क्वेश्चन, आपको ये लिखना है what is, what, what is the contribution of, what is the country, एक minute, what is the contribution, अरे यार, contribution of each corner atom, ठीक है, ईच फेस सेंटर्ड एटम, ठीक है, ईच बॉडी सेंटर्ड एटम और ईच एज सेंटर एटम। ये ऐसा सिर्फ एक एटम का कितना कंट्रीब्यूशन है। आंसर में क्या लिखोगे, one by eight, one by two, one और ये वन बाई फोर। समझ रहे हो, ये इस तरीके से डन, ठीक है। और उसके बाद ना क्वेश्चन नंबर फाइव क्या क्रिएट करोगे कि corner atom is shared by how many unit cells, कितने Unit Cells के बीच में ये शेयर्ड होता है। तो आंसर क्या लिखोगे, आठ, प्रॉपर स्टेटमेंट बना के। अब बस इस कॉर्नर एटम को हटाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बना लेना, फेस वाले के लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बना लेना, बॉडी वाले के लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बना लेना, आपके एज वाले के लिए। डन। अब एक छठवां क्वेश्चन मैंने आपको कहा कैलकुलेट करिए number of atoms per unit cell, किसमें कैलकुलेट करना है आप लोगों को, एंड सेंटर्ड में। क्या याद आ रहा है कल हमने एंड सेंटर्ड पढ़ा था? हाँ याद तो आ रहा है। बोलो क्या होता है एंड सेंटर्ड? एंड सेंटर्ड का डायग्राम बनाएँगे, है ना। एंड सेंटर्ड में हर कॉर्नर में आठ एटम होते हैं, नो डाउट, बट इसमें कोई भी दो अपोजिट फेसेस ले लो और उनमें एक एक एटम लगा दो, बस इसको कहते हैं एंड सेंटर्ड। तो इसका आंसर कैसे लिखोगे, पहला डायग्राम, दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे कि कॉर्नर वालों का कंट्रीब्यूशन, थर्ड पॉइंट क्या लिखोगे फेस वालों का कंट्रीब्यूशन, और फिर करोगे कैलकुलेशंस। बोलो कैलकुलेशंस क्या आएँगी, कितने कॉर्नर हैं, आठ into one by eight, but total phases होती हैं छह, मैं मानती हूँ, बट इस क्वेश्चन में बोलो फेजेस कितना दी गई हैं, सिर्फ दो फेजेस में Atoms लिए गए, तो आपको भी दो ही लेना है और एक वन बाई टू का contribution, so answer would be what, two. ये ऐसे, ठीक है, डन, बस यही है। यही सेम चीज अगर तुम एनसीईआरटी भी पढ़ते ना तो एनसीईआरटी में भी दी हुई होती, हर जगह दी हुई होती, सो नथिंग न्यू। तो यहाँ पे हम लोगों ने हम लोगों का ये कितने Atoms कौन कितना कितना शेयर करता है ये सीख लिया है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो नेक्स्ट टॉपिक ये रहेगा कि आपको जो ये डायग्राम मैंने अभी दिखाए इन डायग्राम के बेसिस पर हम कुछ कैलकुलेशंस करेंगे, रेडियस की, कुछ एज लेंथ की, वो हम लोगों की नेक्स्ट टॉपिक है, बराबर? ठीक है, तो फिलहाल अभी आज के लिए ओवर करते हैं, लेकिन ये डायग्राम्स आपको बनाते आने चाहिए। मैं ऐसे डायग्राम बनाने को नहीं कह रही हूँ, सिंपल तो बना सकते हो ना यार। सिंपल यानी कि कैसे, ये ऐसा वाला, या फिर ये जैसा मैं बनाती हूँ हाथों से, कम से कम ऐसा तो बना ही लोगे, बस इतना आना चाहिए। ठीक है, अभी के लिए ओवर करते हैं।